इस शहर को ये हुआ क्या? कहीं राग है, तो कहीं धुआ धुआ धुआ? क्यूं कोई कुछ नहीं बोलता? चुपचाप धुए को क्यूं झेलता? हो गई परताश्त की अब इंतहा, बुझे सिग्रेट पीडी दिखे चलती जहां, पबलिक प्लेस पर सिग्रेट पी ना मना है, उलंगन करने पर होगा जुर्माना, दुम्रपान ना करें ना करने दें, दुम्रपान पड़ेगा महेंगा, खुशी कौन नहीं चाहता? लेकिन किस कीमत पर? दुम्रपान महेंगा पड़ता है, दुम्रपान आपके लिए हानिकारक है, और आपके चाहने वालों के लिए भी, दुम्रपान पड़ेगा महेंगा, शिग्रेट पीना कैंसर का कारण और जान लेवा है, शाराब पीना सेहत के लिए हानिकारक है, अर भालों के लिए हान तर छार के लांद मेंगा। बलाख अर रा कैन रालों के लिए्ष माया है, अरल बेना सेहत कुम्राइब उ जासे जासाओ उढ़ना है, तो झासाओाब है, जासाओ स्स्त्त्रा के लिएहाइए है, सेर हुआ है, याहाईश है गप्रमो्पजको रिपुंट अ οποन करते हो दो कि मेंगर भीफारा इसाझा wa उ responsible ह guitarist कि मेलाख को YouTube सुग्ण करक्रा कियो प्रथ दै도र Northwestern How businessman कि मेले वाले चेन 문बते है कियो ए हो इया रडिक साकर tut टृब वाल download भाई साब मुहरत बहुत अच्छा है हे गनपती पपा आज तक जिन्दगी में कितनी भी मुश्किले आई मैंने सब का सामना किया लड़का हमारे घर का है इसलिए हमें कोई भी परिशानी नहीं और मेरी लड़की का भी कोई प्यार व्यार का चक्कर नहीं है हमें हर मुसीबत से सम्हालने के लिए आपका धन्यवाद करता हूं यह शादी अच्छी तरह से होनी चाहिए बस यही आशिरवाद दीजिए अब इस वक्त यह कहां चले परवती आप इतने देर तर कहां थे अभी अभी एक व्याइपी से मिलकर आ रहा हूं क्या व्याइपी अरे भगवान से मिलकर आ रहा हूं बेटी की शादी है और आपको मजाग सुझ रहा है क्या आप भी न अच्छी लग रही हो भाबी यह थाली ले जाकर पुजारी को दे दीजिए न ठीक है तुम सब लोग जल्दी जल्दी हांच चलाओ अच्छा अब आप लोग खा कर जाएगा थोड़े आपको छोड़ने वाले हैं अपनी घरवाली के लिए खाना ले जाने के लिए लाया हूं अरे सुनो इधर आना मुरत का समय हो गया है दुले को लेकर आओ यहां क्या कर रही है बहाजाकर मेहमानों को देख जा मां शीवा कहा है सब उसका इंतजार कर रहे हैं मैं भी उसे ही ढून रही हूं पता नहीं कहा है मेरी 20 साल की सर्विस में नजाने कितनी शादियों का खाना तयार किया है मैंने पर इस तरह खारा बनाने के टेकनिंग ना तो पहले कभी देखी और नहीं पहले कभी सुनी है ऐसी डिशेज ना तो मैंने आज ते कभी तयार किया और शायद ना ही कर पाऊंगा तुमारे हाथों में तो कमाल है, दिल करता है इन्हें चूम लूँगा थेंक्यू, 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 समझ गए ना हटो यहां से, यह सब क्या है शिवा, तु यहां खाना बना रहा है और वहां तुझे सब ढूण रहा है यह सब छोड़ और चल मेरे साथ, चल यह सब शादी के बाद करना मुझ जैसे ग्रेट कुप की शादी में लोग आएंगे तो सब की एक्सपेक्टेशन बहुत ही बड़ी होगी ना इसलिए तो मैं यहां पर खड़ा हूँ और खुद ही खाना बना रहा हूँ खाना कभी भी बना सकते हैं, लेकिन शादी सिर्फ एक मूरत में होती है जलो, अरे बापरी यह क्या कर रहा है, नमक जरा संभाल के डाल लड़की को लेके आईए शिवा, अरुना कमरे भी नहीं है पेंचन के मारे बाधरों में कई छुप गई होगी, चिंता मत करो आजाएगी मैं मजाख ने करी, सीरे सुप की देख़ए यह शादी हमारे माबाप का सपना है पर इस शादी से मेरी सारे सपने पानी में मिल जाएंगे और माबाप के सपनों को सजाने के लिए मैं अपने सपनों की कुर्बानी नहीं दे सकती मैं नहीं चाहती कि मेरी शादी कोई डॉक्टर या इंजिनियर्स से हो पर किसी कुक से हो ये भी मैं नहीं चाहती मैं किसी को जान दुछ कर दुख नहीं पहुचाना चाहती पर मैं भी मजबूर हूँ इसलिए मैं जा रही हूँ मुझे माफ कर दीजेगा अरुमा कल शिवा की होने वाली बीवी शादी होने से पहले भागे भाई अरे वो भागने वाली थी, यह मुझे पहले से पता था तुझे कैसे पता था? उस लड़की का चाल चलन बिल्कुल भी ठीक नहीं था अरे उसकी नजर हमेशा से मुझ पर थी अच्छा अरे बकवास बंद करो आए बड़े पंचायत करने वाले पहले से ही 120 रुपे बाकी है वो पहले चुगा उसके बाद बाते करो अरे एक सिगरेट देना भाय अरे यह आदमी पहले मुझ से उधार लेता था और आज इतनी बड़ी बड़ी बाते कर रहा जानते हो तुम अब शिवा बिटा जो तुमारे साथ हुआ ना बगवान न करे वो किसी के भी साथ हो बगवान तुम्हे सद्मा बदाश करने की हिम्मत दे अरे हिम्मत से क्या होगा जी जो इज़त जानी थी वो तो चली गई मैं तो बाहरी आदमी हो फिर भी मुझे बहुत बुरा लग रहा है ये लो ये किसलिए बरदाश नहीं हो रहा है न इसलिए जहर खाकर मर जाओ अरे जो लड़की भागी वो तुम्हारी होने वाली दुनन थी मैं क्यों जहर खाऊँ अरे बाबा यही तो मैं कह रहा हूँ मेरे मामा की लड़की को ये शादी मंजूर नहीं थी इसलिए चली गई तो मैं क्यों चिंता करूं इसमें लेकिन ये तो अबे गधे पिछले इलेक्शन में तुने रूलिंग पार्टी को वोट डाला या फिर ओपोजिशन पार्टी को डेली में रहने वाले प्राइम मिनिस्टर सहब तेरे जैसे गधे ने वोट नहीं डाला यह सोच कर क्या रात को बिना खाय पिये सो गए होंगे अरे श्रवन इधर आँ शिवा इसे गणपती बापा पसंद है तुझे भोले नाथ पसंद है पर मैं साई बाबा को पसंद करता हूँ जब भगवान को लेकर हम अपनी पसंद और नापसंद रख सकते हैं तो इंसान में क्यों नहीं रख सकते हैं जब मेरे मामा की लड़की तो यहां चाय के बाकड़े पे बैठ कर बकवास की बाते करने से अच्छा है कि जाकर अपना काम करो फाल तुम्हें दिवाना खाता है यार अच्छा वह शंकर कहां पर आज कल कहीं दिखाए नहीं देता अरे वह बहुत बड़ा आत्मी बन गया है शहर गया है कुछ काम ना के लिए हां तेरे बीबी उसे के साथ चली गई गया अरे तुने बताया नहीं मैं कब से उसके पीसे था आगल है क्या उसे भी साथ ले जाने का फैसला कर लिया हाँ बाबा शिवा साथ आएगा तूसे चेंज मिलेगा उसकी केटरिंग में मास्टरी है बहुत अच्छा खाना बनाता है अगर यही काम वो फाइस्टर होटल में करेगा तो शेफ कहलाएगा उसकी जिंदगी बदल जाएगी बाबा वो अच्छे पैसे कमाएगा चलता हूँ इतने लाड़ प्यार से मैंने उसे पढ़ाया लिखाया फिर भी आज उसे यहां से अपमानित होकर जाना पढ़ रहा है यह भगवान शिवा इसमें अपमान की कौन सी बात है बेटी छोड़ कर चले जाने के दुख से ज्यादा मेरे अपमान के बारे में जो सोच रहे है यही मेरे लिए बहुत बड़ी सवभाग्य की बात है अगर अरुना से मेरी शादी हो चाती अगर तुम यही रहते तो अच्छा लगा नहीं मामा जी अगर मैं यहां कुछ दिन और रुकूंगा तो आपको और ज्यादा दुख होगा थोड़ी दिन अगर दूर रहोगा तो आपका दुख थोड़ा कम हो जाएगा इसलिए मैं दूर जा रहा हूँ तो मैं अच्छाइब में अहिए अरे बटूक ना खाग दो यह से जटें किस्टेछ वेटल की अबस्वागर देखनेश हैं अरे अरे बटूक ना खाता जाग वागो होगो माई पता है तुछाव यहां क्या खेयते हैं क्या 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 कर सकते हैं एक बार जो मैंने कमिटमेंट कर ली तो फिर अपने आप की भी नहीं सुनता मैं अपने बालों को देखो एक दम भूत की तरह दिख रहे हैं अगर इसे ऐसे चोड़ दिया तो इनका घोशला बनेगा जुए अंडे देंगे फिर वो बड़े हो जाएंगे बड़े होकर नोच-्वालों के इनके बालों को खा जाएंगे अप क्या करने की सोच रहे हो वहीं सोच रहा हूं जो हमेशा सोचता हूं निकालो मेरा हाँ अवजार से काट के रख दूंगा सबको अब तुम्हारी शकल इंसानों जैसी लग रही है अब देवकुफ क्या कहा तिरुपति वाला जी जा क्या मनत मांगी थी यह बाला जी में मनत मांगा था यह तुमने बड़ा पाप कर दिया कैसा पाप कर दिया अरे तुमने बगवान की मनत के लिए रखेंगे बालों को काट अरे यार तुने कभी बताया नहीं कि तेरा घर इतना बड़ा है इसका उनर मेरा दोस्त है कुछ काम के सिलसिले से अमेरिका गया है लोगों के भरोसे वह छोड़ नहीं सकता था तो मुझे संभालने के लिए कहा है चल अंदर आजाओ सर ये कौन है शिवा क्या बात है आजाओ चलो अबे यार या आदम जैसा आदम अरे मैं कोई आदम नहीं हूँ ये मेरा नाम है क्या नाम है अरे छोड़ इसका नाम चेला राम है यही सब के खाने पिने का इंतजाम करता है हाई प्रभू है सॉरी यार तुम्हारी बहन के श जी वो मेरी शादी नहीं हो पाई क्यों एक कुक के साथ कोई लड़की शादी नहीं करता चाहती है बहुत बोल लिया तुमने सॉरी इस ओकि नो प्रब्लम बटुकनाद का है सुनो मित्रों पढ़ना लिखना सीखो और अपने ग्यान को बढ़ाओ किसने का अभी अभी आते से मैं मैंने ही तो का क्या ये सब वो क्या है कि छोटे बच्चों को नोट्स दिखाने में मुझे मदद करनी थी इसलिए मैं इसे अपने साथ लेकर आ गया बाइदेवे आपके बारे में अच्छे से जानता हो वैसे बहुत-बहुत मुबारख हो आपको क्यों शादी रुख जाने के लिए बिलकुल नहीं मुंबई आने की खुशी में वैसे एक बात बताओ गाओं से कंधे पर जोला लटका करके सीधे मुंबई क्यों आएं नहीं आ सकता क्या आ सकते हो पर मुंबई के बारे में तुम जानते हो इसमें जानना क्या है यहां बस की लाइन में घंटों खड़े रहना पड़ता है ट्रेन का धक्का खाए बिना लोग अपनी मंजिल पर नहीं पहुँचते पान पर आ गया कोई भी मसाला खा करके आप जंदी की जंट हो जाएगी दस बजए तुम्हारा इंटर्व्यू है चल दी से तयार हो जाओ यह बताई है यह इतनी बड़ी पेंसिल है इसे शार्प कैसे करते हैं ग्राइंडर में डाल दो पूरी तरह से शार्प हो जाती है अब तेरी शिवा हाँ बस आ रहा हूँ यार देख शिवा अगर नौकरी पर लेट पहुंचेगा तो चलेगा इंटर्व्यू में कभी लेट नहीं होना चाहिए ओ किया यार अब चल अरे भगवान चाभी अजा यही है मेरा बुक स्टॉल बड़ा कंफ्यूजन है यार होटल के अंदर बुक स्टॉल की क्या जरूरत अरे यहां जब ऑडर करते हैं तो आधा गंड़ा लग जाता है तो उसी टाइम में लोग किताबें पड़ते हैं अगर यहां कुछ देर और रहोगे तो मेरा दंदा चॉपट हो जागा तुम इंटर्व्यू के लिए जाओ तेंक यू यू वेलकम गुड मॉनिंग सिर या गुड मॉनिंग कुड मॉनिंग अरे तेंक यू मैं तो जानबूज के जूल रहा था तुमने पहले ही रोग लिया वार्यू सर मैं इंटर्व्यू के लिए आया हूं यह मेरे सर्टिफिकेट्स ओ हाँ तेंक यू सर्टिफिकेट्स ओ डुप्लिकेट्स लग रहे हैं नहीं सर यह सारी ओरिजनल है तुम्हारी उमर के नौजवान डॉक्टर या इंजिनियर बनने की सोचते हैं और तुमने प्येसडी किये वो भी होम साइज में डॉक्टर या इंजिनियर को कभी ना कभी रिटायर होना ही पड़ता है सर लेकिन खाना बनने और खिलाने वाले को कभी भी रिटायर्मेंट नहीं मिलती इसलिए मैं इस फील्ड को चुना यो तुमने चुनाए वो काविल लगती थी तो उस भूग को हमारी मां ही तो दूर करती थी सर वैसे तो सारे लोग खाना खाकर ही बड़े होते हैं लेकिन खाने के साथ वो प्यार वो ममता सिर्फ एक ही व्यक्ति से मुम्किन है वो सिर्फ हमारी मां दे सकती है वेल डन वेरी गुड है सर यह वो वान पहें तो इस न कई माइंब औ कश्राइब न तो इससे चुटकारा कैसे मिलेगा ओके अगर तुम्हें 200 लोगोंका खाना बनाने का आॉडर दिया जाए तो बताओ कितने लोगों का खाना बनाओगे अगर सारी लोग अच्छे से खाने पिने वाले हैं 200 लोगों का खाना तो बना नहीं पड़े पर आपके होटिल को देकर लगता है कि 50 लोग भी बड़ी मुश्किल से खाव पाएंगे तुम मेरे होटल का मजाक उड़ा रहे हो हाँ सर आपके स्टार होटल में बिल के साथ टेकसेस भी बड़े बड़े होते हैं इसलिए मैंने बूला मेरे सवाल का उल्टा सीधा जवाब देता है यह हां आखरी में एक आखरी सवाल पूछता हूं मैं तुम्हें नौकरी क्यों दूँ आपको खाना बराना नहीं आता ना इसलिए उठो उठो उठ जाओ अब निकलो यहां से गेट आप सर अब तक तो सारे सवाल आप मुझसे कर रहे थे क्या मैं आपसे एक सवाल पूछ सकता हूं सर बिलकुल पूछ सकते हूं सर मेरे दूर के रिष्टे में एक चाचा है और उनके शकल भी आपसे बिलकुल मिलती जुलती है मसका मार रहे हैं तैंक यू वो भी आप जैसे ही कमीने हैं नौकरी मिली? मिल तो गई यार इस कंपनी का बॉस तो सरकस के रिंग मास्टर की तरह है इसका मतलब तुम्हें नौकरी नहीं मिली है फिर भी तुम्हें शर्मिंद की महसुस नहीं हो रही देख सक्सेस मिले तो हर कोई हस्ता है लेकिन फेल होने के बाद भी जो हस्ता है वो ही सही इंसान है बेलकुल सही कहां ये कौन है? नाम है शिवा एए एए डारू ऐसे पीरा जैसे रिल्वे स्टेशन पर पानी पीरा हो मैंने पहले बोला ता इसे लेकर मत आना बेज़ती करा देगा अरे ज़रा अच्छे से पीना या है सुधरे का नहीं है आज वैलेंटाइन्स जे है क्या मैचिंग डे है यार मैचिंग डे बोले तो प्यार के लिए तरसने वाले और प्यार धूंने वाले दोन Aku Duesrwn मतलब ये आइक जिस लड़की को प्यार नहीं मिलता और जो लड़की प्यार के लिए तरस जाती है और जो लोग प्यार में चोट खाय होते हैं ये सारे लोग एक साथ मिलते हैं, कसमे खाते हैं, बरबाद होने की, इसलिए इसे कहते मैचिंग टे अरे उटो उटो, अरे उटो, ठीक तो हो तुम अरे दिमाग खराब हो गया कि तेरा, गाड़ी के नीचे आगर एसे मरना क्यों चाता है ये मेरी गल्फ्रेंड का रोज है सर, इसे ही ले नहीं आएए अरे यार, ये थाकेला रोज ले करके अपनी गल्फ्रेंड के पीछे कब से भाग रहा हो तुम कम से कम एक गोभी का फूल, या फिर केले का फूल जाकर तुम उसे देते, तो उसे कम से कम तुमारे उपर नाज होता और उसकी मा, किच्छन में उसके लिए कुछ अच्छा कासा बना देती, यहीं क्या रहा था यार गलत पत सोचो, शरीक आदमी हो यार, खड़े मत रहो जाओ, अगर ब्रेक फेल हो जाती, तो यहीं फूल तुमारे फोटो पे चड़ गया होता, और वो किसी के साथ बाइक पे घूम रही होती, जा जा जा, बीर्पी यो लड़की को पीछे भगा, जा देखो लड़को को, लड़की मुड़कर देखती ही नहीं, नसीब ही ऐसा है, मेरी परस्नाल्टी घराब है ना, अरे तो इसमें तो अपने आपको इतना कोस्ता क्यों है, अरे परस्नालेटी शरीर से नहीं, मन से होती है, आप जैसे हो बिल्कुल वैसे ही रहो, यही होती है सही परस्नालेटी, अगर अपने अपर विश्वास है, तो लाइफ में तो कभी नहीं हारेगा 10 पीस थे, मती थे, 10 पीस थे, मती थे ओल्ड जो प्यार था मजनूले लखा यार था, सच्चा और देशुमार था ओल्ड जो प्यार था मजनूले लखा यार था, सच्चा और देशुमार था मोडन जो प्यार है, उसमें सिर्फ हार है, हर दित तक रार है सब के फासा आज इंटरनेट है, फिर भी बन सब का दिल का गेट है सच्चे प्यार था, करो इंतजार, वर्ना जीना होगा दुश्वार मिलता सब को है दिलदार, यूंभी चलता है संसार ओज जो प्यार था मजनूले लखा यार था, सच्चा और देशुमार था ा सब्टár सब क्रफ प्यार था, सब का देस पिल का प्यार था, सब क्रफेंट मैंट ृवर्ना जीन राए क्तर तवैं चिल सब क्रपा आजली की वterior dies आजर आν जेए शुरू हुआ है एक नया थेला मजनु फताए आज की ही लेला प्यार का है ये अनोखा मेला गाड़ी बाला चलाए तेला मुझे नहीं फतना है मुझे तो बचना है ना कोई शिकवे ना कि ले एक है जिन्दगी खुल के जिले ना हो शुरू ये जिल सीले इस रहां में खुशिया मिले ओंद जो प्यार था मज नूल रखा यार था सच्चा और बेशुमार था क्यार शूरू होता है एक ज्माइन से फिर उड़ता है दिल अलग स्टाइन से दुर भटक जाए अपने ताज से इश्वर बचाए इस माया जाज से प्यार का नशाही बहुत जहरिला है इसमें खोट है जोट है बोलो दिल तरे क्या दिल किसी का ना तुम ठोड़ो बिच्रह में ना किसे छोड़ो प्यार से तुम नाता जोड़ो लेकिन इसके भीछे ना सर खोड़ो ओड़ जो प्यार था मचनू लेला का यार था सच्चा और बेशुमार था मोजन जो प्यार है उसमें सिर्फ हार है हर दिल तक रार है सबके पास आज इंटरनेट है धिर भीपन सब का दिल का गेट है सच्चे प्यार का करो इतजार पर ना जीना होगा दुश्वार मिलता सब को है दिलदार क्यों ही चलता है संसार क्यों हो बटुगुनाद? आज कोई बक्रा हाथ नहीं लगा क्या? ऐसा नहीं है यार आज संडे का देना न मैं अगर भूल दी जाओं तो लोग मेरा काम मुझे भूल दे नहीं देते वहाँ देख रहा हो यार वो एक बत्तमीज आदमी किस तरह एक बच्चे को कानून अपने हाथ में लेना चिखा रहा है छोटे जीव जन्तुओं को बचाने के लिए भी इंजीयोज होती है जिनका काम होता है समास सेवा लेकिन इस बच्चे को बच्चाने के लिए हां कोई नहीं आ रहा है तो मुझे तो अपना काम करना ही पड़ेगा ना अहां लगता है बटोकनान मुझे देखकर कुछ खिसेडी पकारा है यही मौका है भाग निकलने का अरे क्यों जमेली में पड़ता है चल निकलते है यार इस तरह के गलत संसकार से ना जाने कितने बच्चे अब तक मर गए लेकिन सरकार ने अब तक कोई एक्शन नहीं लिय सरकार अगर सोना चाहती है तो सोती रहें लेकिन मुझे जयसा इंसान यह सब देखकर भला कैसे सोता रह सकता है यार उससे देखकर लगता नियह कि कोई भला गरीब बचा होगा चल निकल नहीं सोनता तो क्या उसे देख कर लगता है कि फाइव इस्टार होटल का मालिक है जरा ध्यान से देख उसकी आखों के मासूमिया उसके हाथों में लेगी हत्कडियां बेचारा अब तो मुझे उसे छोड़ाना ही पड़ेगा अरे में च्को मुझे एक बार कमिटमेंट कर ली तो फिर मैं इस आज मी ने उस आतेंको आदी ता हम लोग पिरियानी खाने गए और तुमने यह कांट कर दिया बिरियानी खाने गहते हां साथ में फिल्म की एक शो भी देखकर आते तुम लोग अरे इधार आजा इधार जल दिया अरे यह क्या यहां तो सारी कि सारी लड़किया बैट करके पेग मार रही है अरे सबसे पहले चुपने की कोई जगा ढूल उचने दे यार एक्स्क्यूज मी ये बेटम क्या मैं आपके नीचे चुप सकता हूँ शड़ अरे पुलिस आग अरे पकड़ा उसे संध्या अभी तक नहीं आई मुझे का ता छे बज़े तक आ जाएगी शौप शुरूरी होने वाला है संध्या कहां है तू ज़रा सामने देखो तो हाई संध्या हाई विस्की प्लीज नो थैंक्स मैं पीती नहीं हूँ सॉफ्ट रिंग प्लीज यस मैं बड़ी अजीब बात है तू इतने साल ते कमरीका में नहीं नहीं कर आई फिर भी हार्ड रिंग को हाथ में लगाया किसी क तो पीना हो तो बाहर जाना काफी है अमेरिका जाने की क्या जरूरत क्यानने की क्या है कि तुम देखना अभी जो आया था वही सेलेक्ट होगा यह चु कैसे कह सकती है दिखने में हैंसम है ना ऐसे कोई बात नहीं है जो लग्की होगा उसी को फॉर्स प्राइस मिलेगा एं क्या बात है बहुत फिलोसोफिकल बातिंग कर रही हो सही कह रही है जरा सब्रकल बेच औ यार जरा उस लाल ड्रेस वाली लड़की को देखना है यह यह क्या कर रही है कॉक्टेल में नेल पॉलिश मिलाओंगी तो पेट के अंदर के सारे राज बाहर आ जाएंगे चाहे तो इस पर मैं यह स्टीक कर लगा देती हूं तुम चाहे तो देख लेना इस पार्टी में य एक ग्लास किसे लगी इंसान को ही मिलेगा अब बेचाह। अब बेचाह। नो थैंक्स वेटर कहाँ जाओ समझ में या रहा है हर तरह पुलीस ही पुलीस है अरे इम सॉरी आप टो कैच मुंबाइ फ्लाइट आट्स तरीजन यू दियर या आम दे मैगी हुकेम आन दे स्टेज मैगी या कॉन मैगी आ फोन करने पर दो मनेट पर रेडी हो जाती है नूडल्स की तरह क्या तुम आज रात फ्री हो आज की रात नो चैंस एक्चुली आज की रात मुंबाइ में यू नो रित्तिक रोशन न उसके साथ मेरी डेट है डिंडिंग मैं तुम्हें एक लाग दूँगा वन लाग ओ शिट वन लाग तो आमेर खान अपनी गोल में बिठाकर आईस्क्रीम खिलाने के लिए देता है एक्चुली मुंबाइ मेरा मार्केट ट्रेट 10 लाग रुपीस है अहा वाकी सब तो ठीक है लेकिन तुम्हारी ये मूचे यू मीन दा मुस्टैच आप आप आपक्चुली आप अंडर गॉन वन ओपरेशन मुझे लड़की बनना था डॉक्टर ने कहा कि तीस दिन में कम्प्लीटली लड़की बन जाओंगा तो आज तीसवा दिन है इसलिए मूचे अपने आप गिर जाएंगे इट विल फॉल आप अंकल ये क्या बंबे फेशन स्टाइल है एच्छी ये तो भगवान क्या दिया हुआ है मैंने बस उसमें टैटू बना दिया मुझे भी ऐसा टैटू बनवा दो नौटी हर प्यार की शुरुआत दारू से होती है ये क्रेजी बॉय येलो थैंक्यू टेक इट अ.. अ.. वाट ब्रेंड इस अच्छी स्कॉच स्कॉच पिलाता है अ.. अ.. अच्छा अ.. अंदर से डॉल्मी साउंड क्यों आ रहा है? तो चलें क्या? पहले मुझे जाने दीजे पर मुझे जरूवत है और मुझे उससे भी ज्यादा हाई हाई अच्छा अच्छा स्मुच क्यों क्यों अच्छा जाना चाहती हूँ एक प्रियर। और के है I am tired झार पिनो मा जाना जाती है जाराघ को प्रियर। प्रड़ी तो ने रहा है जाराब जारा जाराब खिर खिर रोग.. आइज को भेक? एक उर्चाय की नुर। एई.. पर खिरayedनी और खिरो तक जा लोगी प्परखे आवर जो खिर भीष्वलों। आवर! खिरे और जी आप.. गडिवक शर الل mole वेह? में बैखने जाए पुलीव्मी, पुलीव्मी, जोड़ू पुलीव्मी, जोजफ रव्मी, जोज़ू कि आप कि आप कि आप neutrली सौसी हुआ difे लग्ने की म minim 경우 था जनकोogi पाध़ की जनके बाध़ की मिजल जनकोम याई ≉ की जनको की जिटुगर ज CSS झाल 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 बटुकनाथ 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 पुलिस पुलिस सो रहे क्या कमाल करता है बटुकनाथ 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 आप जो मांगते हैं आपको वही मिलता है उदारन के लिए उनसे कहो मुझे नीन चाहिए मुझे नीन चाहिए तो आपको नीन जरूर आएगी और आप आराम से सो जाएंगे यह क्या है सिर्फ टार्च है यार शक करता है बेवजा में रात हो गई सुने भी नहीं देता कसम से नीन दाचा नीन दाचा नीन दाचा क्या कर रहा है यार आदी रात को किससे बाते कर रहा है तू आदी रात को आते जाते बूत पिशाज प्रेत और आत्माओं से बाते तो नहीं कर रहा है ना तो तू ही बता ना कैसे सोचाओं अरो उस सेक्सी संध्या के बारे में सोच अपने हाप नीम्दा जाएगे सुश्मिता आ रहा हूं मैं उठ जाओ जाना में उठ जाओ उठ जाओ आइडिया वर्काउट ह तू श्मिता के पास नहीं गया तो कुछ तो कर लूँ आई साथ दूट देख रहा है तू दूगुद वाले ने दूगुद भी पहुंचा दिया अब तो सुबह की चाय पीनी पड़ेगी मुझे तौ में बहुत मीन ला रही है एक दूट डालके गया दूसरा पर डाल रहा हाई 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 अंकल अंकल हाव आर यू ओके ओके हूआ यू क्या अंकल मैं शिवा अच्छा वो क्या है अच्छा ये यह है इंडियो स्टा इसे अगर सिलिंग पर फिट करते हैं और लेट कर देखने पर तारे जैसा फिल होता है क्या अंकल दारू पी के गिर जाओ तारे तो ऐसे ही दिखाये देंगे, यह तुम्हारी सोच है, अंकल, इसकी कीमत कितनी है, जास्ट दो हजार पांट रूपय, क्या बोला 2500 रूपय है, यह लेकिन मेरे पास तो इतने पैसे नहीं है, कितने कम है, 2500 रूपय, एक, सिकुरिटी, अंकल, हाँ बोलो, मैंने न कैप, कैप, जो चीज जहां रहनी चाहिए, वहीं अच्छी लगती है, जा बे टकले रावो, टकला किसे कहा, नहीं, वो तो बस जुबान फिसल गई, वावाय न रास्ते पे, छे, ये टकला सला कभी टस से मस नहीं होता, अरे ये तो फिर भी ठीक है, यहाँ पर सुरी नाम का एक दूसरा दुकानदार है, उसके पास गयना, तो हमारी जो कपड़े हैं, ये भी नहीं बचेंगे, बहुत समल के रहना पड़ेगा, बहुत होश्यार है भाई वो, चल अभी, मेरे साथ, आजा क्या है यार, वो आरी है यार, कौन, कौन, का, अरे वही, वही कौन, अरे वही यार, जिसे मैंने उस दिन बचाया था ना, और बदले में उसने मुझे किस किया था, उस दिन तो उसने मुझे सिर्फ किस किया था, अब ही तो ऐसा लग रहा कि वो मेरा हाथ पकड़ेगी, और तमाशा देखूंगा तुम कौन तुम से पूछ रहा हूँ तुम कौन हो समझ गया मैं तुम्हें बेवफा एक खुब सुरत लड़की मिल जातो दोस्त को कैसे काट लेते हैं लोग आज तो हमारी दोस्ती के लग गए किसी ने कहा था कि दोस्ती प्यार से मस्बूत होती है दोस्ती और लड़की एक साथ एक ही दिल में नहीं रह सकते मुझे ये देख करके बहुत मज़ा आ रहा है जरा शकल देखो उस लड़की ने तो इसे घास भी नहीं डाला मैंने कहा था ना दोस्त को दोखा मत दे ना दोस्त को दोखा दिया तुमारी ऐसे ही वाड लगती रहेगी वाट लगती रहेगी है ह। ह apo h प्रभू है क्या प्रभू या प्रभू रेस्ट्राउन गया है आप ठीक तो है ना उन गुंडों ने आपको वापस परिशान तो नहीं किया ना हाए संधिया हाए यह मेरा कजिन है शीवा तुम इसे जानती हो क्या अहां नहीं जानती यह शायद मुझसे कुछ कह रहे थे जा करें आप नहीं कुछ नहीं है प्रिया तो मुझे फोन करने को कहना मैं जिन में वेट कर रही हूं ओके बाई ओके बाई खूबसूरत लड़की देखी नहीं कि तुम शुरू हो जाते हैं ना नहीं नहीं मैं उस लड़की को अच्छे से जानता हूं क्योंकि कल मैंने ही तो उसे गुंडों से बचाया था अच्छा तुमने उसे बचाया और उसने आकर तुम्हें किस किया यह सब तुझे कैसे पता है क्या यह सब लड़ दोट इस फोटो में देख इस ने तो रोमार सी काम चाल आधे उसे देख वापस ओर यह है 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 में रिली वेरी सॉरी मुझे शब कुछ अभी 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 याद आधे अगर कल रात पिया नहीं होता तो मुझे सब कुछ याद रहता थांक यू सो मच अए इस ओके है मैं तुम्हें नहीं, इसे बुला रही हूँ सॉरी, मुझे कुछ और जिन काम है, बाद मैं मिलती हूँ इतनी दूर जाने के बाद वापस आकर सॉरी बोल रही है इसका मतलब मैटर कुछ सीरियस लगता है मुझे मुझे शरम आ रही है लगता है अधरात को फिर से मुझे जगाने वाला है अभी शुरू हो गया वेल्कम टू दू फूद फेस्टिवल सर एक्स्क्यूज मी, ये सारे लोग हाथ में प्लेट लेकर क्यों घूम रहे हैं? फूद फेस्टिवल फूद फेस्टिवल, थैंक्यू फर बताने के लिए फूद फेस्टिवल पहले के जमाने में लोग सिर्फ इडली खाया करते थे उसी को एलोब्रेट करके इन लोगों ने डोसा बना दिया और मॉडनाइज कर दिया तो सेट डोसा हो गया उसके अंदर थोड़ा मसाले का तड़का मार दिया तो मसाला डोसा एक दिन बासी इडली को प्यास टमाटर का तड़का मार कर उपमा बना दिया इन सब को मिला कर एक अच्छा सा नाम दिया और बोल दिया फूट फेस्टिवल में आईए और खाने का मज़ा लीजिए और देखो कैसे खा रहे हैं एसी रूम में बैट कर बीस तरह के बासी पकवाणों में हाँ साफ करके प्लेट का प्लेट ऐसे ठूसे जा रहे हैं जैसे सालों से खाना नहीं मिलाओ क्या कहा? नहीं मैं तो सिर्फ रगड़ा पेटिस की बात कर रहा था रगड़ा पेटिस? कौन से टेबल पर है? मुझे भी एक प्लेट चाहिए बताओ ना आपको भी रगड़ा पेटिस खाना है उस वाले टेबल पर मिल रही है जाए Article अब जाए कैसे चाहिँ जा यहार सबसे पहले तो हमें जो चीज तनी है उससे असे प्यार से उठाते हैं उठाने के बाद उसमें थोड़ा और प्यार मिला कर बेसन में इस तरह से प्यार से डुबोकर ऐसे तेल में छोड़ा जाता है इससे कहना टेस्ट बढ़ जाता है एक और करके बताता हूँ ए सुन हम यहां खाना खाने आये हैं खाना बनाने नहीं आपने बहुत अच्छा पता है सर थैंक्स ए सुन भाई दो प्लेट भजिया तयार कर दे मैं यहां पर कोई वेटर नहीं हूँ तु यहां पर खड़ा है ना अरे आप भी तो खड़े हो यहां पर तेरी यहां जिससे बात करो सब उल्टे जवाब दे रहे हैं प्रिया ज़रा बताना तो वो वाली लगकी मेरे लिए कैसी रहेगी शाड़ा लेकिन मैं तो टी-शर्ट में हूँ रभू मेरे लिए कोक लाना ओके हाई संधिया हाई सौरी गलती से लग गया लाइन मिल सकती है शोट पर क्या लगा है अच्छा यह वो कुक को भजिया बनाना सिखा रहा था तो थोड़ा सा बेसन उचल गया और यहां पानी से क्या कर रहे थे तुम इससे मैंने पूछा पर यह मेरा पानी है ना इस रिष्टी में हवा पानी और गर्मी सब के लिए कॉमन होता है इसलिए यह पानी मेरा है यह हवा मेरी है यहां पर मेरा अधिकार चलता है यह सारी बाते कहना गलत है साफ पानी था पॉलेटेक्स की तरह एसे भी घंदा करके चला गया कहां कहां से आ जाते हैं एक नंबर का पकाओ इंसान लग रहा था क्या हुआ कुछ प्रॉब्लम है क्या अरे देखो ना उस आदमी को इतना बड़ा उसका पेठ है और सर देखो कद्दू की तरह बंदर जैस क्यों कि वो मेरे पापा हैं हाहा हाgrown अ же अबैं तुझे कुई अक्कल है की नहीं गदाँ बिलकुल गदा इतना अच्छा चांस-था पता है बेवकुफ की तरह गमारा दिया संधिया के डैड़क अरे चाहें वो गद की तरह दिखे या भालू की तरह दिखे अरे उससे purely न लेकिन उनकी लड़की तो एश्वरे राई की तरह लगती है ना बार-बार भगवान मुझे उससे मिलने का मौका किसलिए दे रहा है क्या मतलब है इसका समझ गया समझ गया समझ आच्छा शिवा का घर का है चोटे में ही उसके माबाप गुजर गये थे तब से वो प्रभू क के साथ ही रह रहा है लाइफ में किसी के भी साथ ऐसा ना हो जैसा उसके साथ हुआ मेरी बहन अरुना के साथ शिवा की शादी होने वाली थी लेकिन मेरी बहन को ये मन्जूर नहीं था और वो शादी के दिन ही किसी और के साथ भाग गई और शिवा ने इस बात को लेकर किस शिवा से आप कुछ भी मत कहिएगा, क्योंकि वो अपना दुख बाटना नहीं चाहता, वो नहीं चाहता कि उसके दुख से किसी और को भी कोई दुख पहुँचे। इसलिए, खास कर जब तुम्हारे हाथों में ये उस तरह हो। इसलिए आज मैं आपसे माफी मंगने आया हूँ। हाई शिवा। हरे संध्या, वो कल की गल्ती के लिए मैं आपकी माफी मंग रहा हूँ। मेरी माँ से? हाँ, आपकी माँ से. ये मेरी माँ नहीं है, ये मेरी मालकिन है। ये आपकी मालकिन है। ये मेरी मेध है। शिवा, तुम भी ना। मेरी मेरी माँ के तरह टिप टप रहती है। इसने धोका हो गया होगा। ये यहाँ खड़ी होकर दांत निकलने से अच्छा है अंदर जाकर अपना काम कर। चल जल्दी जा अंदर। बेचारी, बेकार उस पर चिला रही हो। आपकी पर्सनेलिटी को देखकर उस लड़के को लगा होगा कि यही आपकी पत्नी है। ये कौने जो अंदर घुशत चला रहा है। अरे किसमें मुझे धक्का दिया। बेहन, आपके पत्य आगे जाई उठाई है। जनौत, कोई इस धनुष को हाथ नहीं लगाएगा। आखिर तक यह धनुष अपने पैरों पर खड़ा रहेगा। नेपोलियन की तरह। एए, दुनिया में बहुत लोग पीते हैं लेकिन सबके लिमिट होती है। वह लोग बाहर जाते हैं शाम को फी कर रात तक घरा जाते हैं। तुमने प्रोग्राम दिन में चालू कर दिया। हम जो इतनी महनध से कमाते हैं उसे तुम लुटाने पे तो ले वे ओ। भाईया, हमारे पिता जी ने बहुत पैसे कमा कर रखते हैं। क्या है। करेंदा ने पिसा और कि आफ ने भी जो हूं कि अरक्राइ टॉय्बारा लडेल अरे बस टोपर लड़किए ऑगी बाइगा आ कि इंअ थी इधाल कष्क कर आए उनफ़या थीक कर वा कर आगा प्लीज मुझे पहले सी शक्ता कि जरूर कोई ना कोई गड़बड है अरा भगवान चावी क्या हो गया भगवान सॉरी सर क्या यर सॉरी सर मेरा फ्रेंड भगवान उपर रहता है उपर जाकर चावी लाने में चालीस सीड़िया चड़नी पड़ेगी तो इसलिए दिखने में इतने हटे-कटे जवान हो लेकिन चालीस सीड़िया चड़ने में भारी पड़ रहे हैं क्या है आए मेडम गाड़ी का बेरिंग प्रोब्लम है कल तक ठीक हो पाएगा ओहो मुझे तो लगा था गाड़ी अब तक रेदी हो गई होगी शिवा हाई तुम्हें इस वक्त कोई खास काम तो नहीं है न है तो क्या है तुमसे बात करना यहीं तो काम है अरे मुझे अरजंटली कहीं पहुचना है जाहिए एए ट्रॉप मी प्लीज यह ले भै सर छुट्टा नहीं है सर रख ले रख ले येस उपरवाले बाइक को पंक्चर करने के लिए बहुत बहुत शुक्री है एए स्टाप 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 क्या हुआ मेरे कैब गिर गई कैब गिर गई तो उसमें इतना चिलाने की क्या ज़रूरा था वो मेरी फ्रेंड ने मुझे गिफ्ट किया है चोटी चोटी बातों पर भी तुम बहुत सेंटिमेंटल हो जाती है कोई बात नहीं आई लाइक इट है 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 मांगी ओ माइग गॉड मेरी कैब तुम मेरी कैब लेकर क्यूंगे तुम्हें चोरी करते शर्म नहीं आती क्या देख लड़की क्या बोल रही है तुझे तो आउच अरे तुम पत्थर मारो की तो बंदर कैब लोटा देगा क्या अरे उसके लिए अलग टेकनीक होती है अब देखना बंदर कैब खुदी लोटा देगा तुम देखना मैं कैसे करता हूँ कि अछिए लोगी सबाइबस क्या ईव देखना आपके है कि अज़ए आपके अज़ए आपके लोगी प्राइबस हमाने आपके अपकी है कर लिया अब मेरी टेक्निक देखो कर दो कर देखो कर दो झाल झाल शिवा अब चले हाँ चलो चलते हैं शिवा किक उस तरफ है सॉरी बंदर के चकर में सब भूल गया था शिवा शिवा यही पर है स्टाप स्टाप ये किसका घर है मेरी फ्रेंड गीता का है गीता खूबसूरत है क्या बहुत खूबसूरत और उसका हजबन उससे भी ज्यादा दोनों इस वक्त अमेरिका में हैं वेस्ट तुम जाके मिल गया जो क्यों नहीं वो तुम्हारी फ्रेंड यहां नहीं है इसलिए बोला मैंने और गीता ने अमेरिका में एक साथ पढ़ाएगी पढ़ाए की बीच में ही वो एक लटके से शादी करके वहीं सेटल हो गई कीता को उसके पैरेंट्स से ज्यादा डॉलर से प्यार है वो यहां आती तक नहीं है मेरे यहां आने से उसके पैरेंट्स को अच्छा लगता है इसलिए मैं यहां आती हूँ वावावावाव दूसरों का दुख्धर्द समझने वाला तुम्हारा दिल बहुत बड़ा है तुम्हें किस ने बताया बंदर ने बताया है निजर रवाइब करता है और इस मेजर पर ऊडरर चलने वाली सुप्रीम कमांडर माइव बैठो में कॉफिल लेकर आती हूं अप लोग बैठिये मैं अन्टी की मदद करती हूं एक बात बताओ तुम्हारा फ्रेंड क्या करता है सर मैं वक्त के हिसाब से चलता हूँ अगर घड़ी बंद पड़ गई तो कैसे चल पाओगे तुम मैं यह पूछ रहा हूँ कि तुम लाइफ में करते क्या हो आखे खाना खाता हूँ सर अग्र कॉफी रेड़ी यह घविन थाइफ तुम्हें थाइफ तुम्हें अब फेंटास्टिक सर आइजी को वितो मैं अपनी जिन्दे के में फर्स ताइम पीया है तो फेर एकक अप और मंगवादू थाएफ वो तो मैंने संध्या को खुश करने के लिए यह भी कोई कोई कोफी यह यूँ ही संध्या, दोनों ने कॉफी पी ली क्या? हाँ, पी ली, क्यों आउंटी? तुमने शक्कर ही नहीं डाली थी है तो ये छोटी सी बात, इतना भी होश नहीं तुमें? कल तुम्हारी शादी होगी, तो ससुराल में जाके क्या करोगी तुम? मैं ऐसा सरदर पालूँगी ही नहीं, जो लड़का मुझे ठीक से समझे और संभाले उसी से शादी करूँगी शिवा, शिवा, कॉफी खतम होगे हो, तो फिर कप नीचे रख दो भाई मैं समाझ गया, मुझे सब पता चल गया सर, सर, ऐसी कोई बात नहीं है सर तुम मुझे से जोड़ बोल रहे हो बेटा जब तुम ने मुझे से कहा कि कॉफी बहुत बढ़िया है, मैं तब ही समझ गया कि कुछ गरबढ़ है फिर तुम डर क्यों रहे हो भाई? ऐसा कुछ नहीं है सर मैं बोल रहे हो बेटा मैदान में उत्रे वे एक फौजी को और प्यार की रहा पे चले एक प्रेमी को कभी पीछे मुड़ के नहीं देखना चाहिए आगे बढ़ना चाहिए यह आप कह रहे हैं सर क्यों मेरे कहने का मतलब तुम्हें समझ में नहीं आया? हाँ हाँ अरे वान इंच टू इंच त्री इंच गैप क्यों रखा? क्यों रखा? अरे पोर इंच पाइब इंच शिक्स इंच दूरी और बड़ा और बड़ा तेरे जपी और पपी का करू मैं इंकजार ठोड़ा रुका ठोड़ा ठैरा बस आने बत करूंगी प्यार अー अरे वान इंच टू इंच त्री इंच गैप क्यों रखा? क्यों रखा? अरे पोर इंच पाइब इंच शिक्स शिक्स दूरी और बड़ा तेरे जपी और पपी का करूं मैं इंतजार थोड़ा रुखा थोड़ा ठेरा बत आने बत करूंगी प्यार मेरा जो साथ तुम दो दुनिया हास दिल कर ले मैं तो हो बस तेरी आबाहों में मुझे भर ले हो जो भी किसी को भी ना आने दुपा तेरे शर्माओ घवराओ तुम हो खुदा मेरे अरे वान इंच दू इंच थी इंच गया पर क्यूं रकाओ क्यूं रकाओ अरे वोर इंच पाइव इंच सिक्स इंच दूरी और बढाओ हर बढाओ क्या प्या जाएव लाहर प्याओ क्याओ झाएव दूरी इंच भसफदाओ झाली में दुपा झाली क्याली में जु झक प्याली क्याली में क्याली में दुपा इंच जुपा। झुप टる lle agora कि बढाद मैंने दिन से तुझे चाहा, तुझसे जुदा एक अगर इस दिल में भी साहा है रिष्टा, है रिष्टा, मा कि आया तु मेरे लिए मैं दिवाना, मसताना, तेरे बिन अब कैसे जीए अरे वान इंच, तुव इंच, थे इंच, गैप, क्यों रखा अरे पोड़ींच, पागश, सिख इंच, गोरी, और बढ़ा तेरे जपी, और पपी, ता करू मैं इंतजार मैं अपने प्यार का इज़ार संधिया से कैसे करू कोई आइडिया देना यार तु आइडिया के लिए हमेशा मेरे पास ही आता है फिर तु डूएट काता रहेगा और मुझे भोल जाएगा मैं अपने लिए कबसे कोशिश में लगा हुआ हूँ यार लेकिन मुझे कुछ देखता ही नहीं है ये क्या कह रहा है यार सारे आइडिया पुराने हो चुके है तु ऐसी बात कर रहा है जैसे तुझे कुछ पता ही नहीं यार कोई आइडिया देना आइडिया दूँगा पहले तु मुझे आइस्क्रीम खिला आइस्क्रीम? हाँ यार, दिमाग ठंडा रहेगा ना, तो आइडिया भी अच्छे आएंगे, मैं आइस्क्रीम खाता रहूँगा और तेरे लिए आइडिया सोचता रहूँगा हाँ, देख रहा है शिवा, जब बड़े लोग को जॉब नहीं मिलता, तो वो लोग ऐसी जगों पर पार्ट टाइम जॉब करते हैं, ऐसे नौजवान जब तक हमारे देश में हैं, हमारे देश का सर हमेशा सबसे उपर रहेगा, या, सर, दो आइस्क्रीम जल्दी लाना, सर, म क्या है ना, कि मैं और तू यहाँ पे बैठे हैं, और समझ ले, वहाँ से संधिया फिल्म देखने जा रही है, तब तू क्या करेगा बोल, मैं अपनी जगा पर बैठ कर चुप चाप संधिया को देखता है, हाँ, एक काम और करना, उसके घर के एड्रस पे, पुराने जमाने क्लिफाफे में एक लेटर पोस्ट कर देना, और नहीं तो क्या, अब या, उसके पहले, तुझे जाके काउंटर से दो टिकट लेना चाहिए, फिर कहना चाहिए, एक्सक्यूज में मैड़ाम, मैं आपका इंतिजार कर रहा था, उसके बाद अंदर जाके क्या करना है, वो भ प्यार के सामने, दोस्त और आइसक्रीम कोई माइने नहीं रहते, अरे अरे अरे, आज मेरा आइडिया मुझे पहार ही पड़ गया, मैरे पास तो पैसे भी नहीं तुम्हारी तरह, दोस्त को प्यार के टिप्स देने के लिए यहां आया था, बिना बिल पे किया ही वो भग तब से यहां पर टेबल साफ कर रहा हूँ, ये लो, तुम भी करो, चल बेटा, नहीं, अंकल, आप फिल्म देखने आये हैं क्या, नहीं, पोस्टर देखने के लिए आया हूँ, मजाग उड़ा रहा है, अरे अंकल, महाँ देखने को पोस्टर कितना सेक्सी है, अहां है, मेरा एक स्पीकर बंद है और एक स्पीकर चलू है, इसलिए, एक बार भी मेरी तरफ मुड़ कर नहीं देख रही है, तो आंतरिक विद्या का उपयोग करना ही पड़ेगा, देख मुझे, मेरी तरफ देख, देख मुझे, वर्काउट हो गया, वर्काउट हो गया, वर्काउट हो गया, येस, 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 सॉरी, ए रामिया, बोर हो रही हूँ यार, तो बैट कर फिल्म देख, मैं जा रही हूँ, तो अके लिए चली जाएगी न, इस ओके, बाई, हाई संधिया, हाई शिवा, तो यहाँ कैसे, मैं तुमसे मिलने आया हूँ, तुम भी आदी फिल्म छोड़कर जा रहे हो, नहीं, मैं तुमसे मिलने आया था, फिल्म इतनी बोरिंग लग रही थी कि दिमाग खराब हो रहा था, इसलिए, तुम हस क्यों नहीं हो, कुछ नहीं, मैंने सोचा, जो मैं सोच रही हूँ, वही तुम सोच रहे हो, क्योंकि आज कल हम दोनों, बेलकुल एक जैसा सोचते हैं ना, संधिया, तुम्हारी गाड़ी का है, आज मैं राम्या की गाड़ी से आई थी, श्रिवा, हम कुछ दूर पैदल चलें, ओके, संधिया, आईस क्रीम खाओगी क्या, अरे नहीं, मुझे लेट हो जाएगा, नहीं, लेट नहीं होगा, एक मिनिट के अंदर आईस क्रीम यहां आजाएगी, देखना, कैसे, तुम्हारे पास कोई मंत्र है क्या, जो आईस क्रीम आ कहने से आजाएगी, दिल में विश्वास ह तुझ जरूर आएगी, ऐसी बात है, देखना है, भगवान, हमें आईस क्रीम खाने की इच्छा हो रही है, जल्दी भीजवातीजी, संध्या के पास टाइम नहीं है, सर आईस क्रीम, यह कैसे हुआ, ऊपर भगवान है, नीचे हम है, हाथ में आईस क्रीम है, खाईए, सब उसकी लीला है, हमारे हाथ में क्या है, आईस क्रीम है, खाऊ-खाऊ, अब चलें, ओके, अब इससे अच्छा मौका मिलने वाला नहीं है, जो दिल में है, वो बता दे इसको, क्या हुआ श्रिवा, तुम कुछ सोच रहे हो क्या, नहीं कुछ नहीं, जिस तरह यह आईस क्रीम है, तुम्हें याद होगा, हम पहली बार फैशन शो के टाइम मिले थे, उसके बाद गैरेज में मिले थे, उसके बाद थियाटर में मिले, इस तरह हम लोग बार-बार मिल क्यों रहे हैं, वो शायद ऐसा कुछ नहीं है, बोलना प्यार की शिरुवात है, जहां तुम जाते ह हो, वह मैं आचाती हूँ, जहां मैं जाती हूँ, तुम आचाते हूँ, इतना ही, करेक्ट, करेक्ट, इतना करेक्ट कैसे बता दिया, दिल की बहुत खुलकर बताना चाहता हूँ, लेकिन इसके दिल में कुछ और ही चल रहा है, ए तुम्हें कुछ कहा क्या, मैं तो तुम उम्मीद करो तो आ जाएगी कैसे आएगी उपर से उड़कर आएगी क्या दिल में विश्वास है तो जरूर आएगी अब देखना हूँ भगवान चाबी अब चले हैं तुम्हारी साथ वक्त कैसे गुजरा पता ही नहीं चला हाथ में घड़ी नहीं है क्या यूँ यह माइक कहारी सौरी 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 हूँ तुम्हारी कैप भीग गई कोई बाट नहीं में इस भार मुंची ट्राइगे विश्वास अब देखना देखना नहीं के पाईगी यूट अब देखना इस बार मुझे ट्राइग करने दो ओके अधावान शिवा की कैप गंदी हो गई है उसे एक नहीं कैप देदो प्लीज कुछ समझ नहीं आ रहा है यह सब कैसे हो रहा है यह तो कुछ भी नहीं अब जो मैं कहने जा रहा हूं वो सुनकर तुम्हें बहुत बड़ा शॉक लगने वाला है वो क्या है क्या है कि शॉक लगने के बाद भी तुम मेरे साथ हमेशा मुस्कुर आते रहना ठीक है ना ओके बात यह है हुआ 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 है कौन है कौन है कौन है कौन है जिसने दुपटा खीचा है उतर नीचे है दुपटा ला अबे दुपटा ला सॉरी सर चल टी शर्ट उतर सर सॉरी आपने टी शर्ट उतर चल जल्दी चल तर तेरी तो चल उतर पैंड उतर चाल शर्मा रहा है तो फिर एक लड़की पर क्या गुजरेगी जब तेरे बदन पर टी शर्ट नहीं है तो तो एक मर्द होकर इतना शर्मा रहा है तो फिर एक लड़की पर क्या गुजरेगी चल अब इसी हाल में घर जा तुझे पैदा करने वाले तुझे देख कर बहुत खोश होंगे तुम्हें उससे जगड़ा करने की क्या ज़रा थी तो जो हुआ वो चुपचाप खड़ा देखता रहता अब तुम्हें और उसमें फर्क्या रह गया तुमने भी एक गुंडे की तरह ही बिहेव किया ना मेरा दिल जो चाता है मैं वो कहता हूं और जो दिमाग सुचता है वही करता हूं संद्या दूपट्टा इतना गंदा कैसे हो गया वो तबसल कार की सीट गंदी थी ममी कार की सीट लेकिन तू तो कार लेकर ही नहीं गई थी आम, वो, वो क्या है ना ममी, बेटा जो कुछ भी करना, सोच समझ कर करना अलो, हाई, संधिया बोल रही हूँ क्या बात है, कि तुमने फोन किये, कुछ काम था क्या बस ऐसे ही, घर में बैठे-बैठे, बहुत बोर हो रही थी साथ में कौन है, शिवा है क्या नहीं, उसने कहा उसके तबियत ठीक नहीं है तो आज मैं आके लिए आया हूँ, तुम मुझे बताओ, कोई प्रॉब्लम है क्या कुछ नहीं, बस योही, ओकी बाई आओ ना प्रभु ने बताया कि तुम्हारी तबियत ठीक नहीं है इसलिए मेरे हाथ परे इस तरह से हिल रहे है क्यों जूट बोल रहे हो, तुम्हारी तबियत ठीक नहीं है, इसलिए फ्रूट्स लाई थी कोई बात नहीं, लाओ दो मुझे, जब भूग लगी तो मैं खा लूँगा ना वन मिनिटा अरे दरवाजा खोलने में इतना टाइम को लेता है अब तू यहां क्यों आया यार यहां क्यों आया, अरे मैं यही रहता हूँ भाई तुझे ढूंटे वए पुलिस आई थी पुलिस आई थी, लेकिर मैंने चोरी थोड़े किया है हो ना हो, तुने कुछ ना कुछ तो जरूर किया है ज़रा सोच कर देख पुलिस जब आई थी, तब मैंने कहा कि वो यहां नहीं है अब एक हफ्ता यहां पर आना भी मत एक हफ्ता एक महीने नजर नहीं आओगा मैं लेकिन तुझ जरा सबको समाने ना जाता हूँ अच्छा सुन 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 आते समय मैंने देखा था कोई लड़की यहां से गुजर रही थी क्या फाल तू बाते मत कर यार वो तो काम वाली थी अच्छा काम वाली थी वो हैंड ग्लस भी नौकरानी के हैं क्या अच्छा अपना देश भी कितना डेवलिप हो गया है ना हर्जा मैं जरा काम समया क्या तो अब तुझे क्या चाहिए यार यह केले का भूल ले लो इसका भी नाम बदल गया बाप रे बाप, पागलों के टोर्चर से बचना बहुत मुश्किल है ओके शिवा, अब मैं चलती हूँ अरे तुम पहली बार मेरे घर पे आई हो मेरे हाथ का बना हुआ कुछ खाय भी ना यहां से नहीं जा सकती बैट जाओ बैट जाओ जाओ बैट भी बाप बैट जाओ झाल प्प्ट जाओ प्रेप बाइ बाओ शिवा मुझे सावन का महीना और चाननी रात बहुत पसंद है क्योंकि ये दोनों कभी एक साथ नहीं मिलते सावन के महीने में चानतारे नहीं दिखते और चानतारे दिखते हैं तो सावन नहीं बरसता सो साथ इस वक्त तुम्हें बारिश और चान सितारे सब एक साथ देखने हैं यहीं न यहीं तुम तो ऐसे पूछ रहे हो जैसे तुम्हारा भगवान यह भी कर सकता है जरूर करेगा आखें बंद करू कि ओके कि व्योटिफुल वाव मुझे विश्वास नहीं हो रहा चान सितारे बारिश खाना और तुम शिवा आम सॉरी किस लिया सुबह उस मवाली से लड़कर तुमने मेरा दुपट्टा वापिस लाया था उस वक्त मैंने तुम्हें भला पो रखा था लेकिन गुस्सा हम हमेशा अपनों पर ही करते हैं न कहरों पर तो नहीं शिवा आज मैं जितनी खुश हूं सिंदगी में कभी नहीं हुई I just love this place I love this evening I love this dinner I love everything around me I'm so happy पाप्रे क्या है इतना वजन दार गें नाखिर इससे खेलते कैसे हैं क्या कहा तुमने इससे में तुम्हारी भलाई है यह तो एक साथ दो दो उठाक ले जा रही है और मुस्से एक भी नहीं संबल रहे है भगवान क्या हुआ खेलना नहीं है नाई भाई मुझे यह सब खेलना ही नहीं है मुझे तो बस कबड़ी गुली डंडा कंचे चोर पुलिस यही सब खेलने आता है क्यों इसमें क्या प्रब्लम है तुम्हें पसंदे तो खेलो चै तुम्हें यहां लाने का कोई मतलब भी नहीं है य पिज्जा ओर्डर कर दे, पैसे इंसे ले लेना, अरे सुन, दो करना, दो ना, आज मेरे घर में छोटी सी पार्टी है, ये बात है, पिज्जा कैंसल, क्यों, अरे तुमने कहा ना, तुम्हारे घर पार्टी है, तो हम पूरा दिन हमारा पेट खाली रखेंगे, है न, मेरी क्या है, है आज बढ़ अजा बढ़ रटाए, तुम्हारा पहले कि नहीं बताया, एनिवेस, बनी मोर एप्पी रिटन्स ऑफ टे, थांक्स, बढ़ दे की बारे में नहीं बताया, सुर्प्राइस थो ना, इससे बड़ा सुर्प्राइस तुम्हें इवनिंग में दूंगी, वो मैं तुम्हें शाम को पाठी में बताऊंगे बाई क्या क्या या हमें पता है यार ये ले इस गेन से एक ही बार में अगर तुने उन दसों को लुड़का दिया तो तेरे दिल में जो कुछ भी है वो 100% सक्सेस हो जाएगा मेरे दिल में क्या जाने दे पता है ये ले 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 आ और ये आपको रिंग्स देने से मना किया रेसने किया बाई ने तो ऑग क्या है मेरा बाप दस करोड़ छोड़कर गया है पाच करोड़ उसके लिए पाच करो मेरे लिए यह फिर उसने एसा क्यूं गाउंगार है यूण लगार तब पताचलेगा अरे यार दिया हुआ पैसा वापस लेना है और साथ में बुके भी एक्सक्यूज मी आप लोगों की कोई बहन गायब हो गई है क्या नहीं तो उदर वाश रूम में कोई सोई है वो किसकी बहन है जो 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 देखो जल्दी करो अंधिल्या वह बिल्कुल बच्चे की तरह में माय की तरह इसे गोद में उठा लेता हूँ तू ने कहा था भुके दिल बाता हूँ देख लाया तू हो अरे पहले पगड़ा भाटब है अरे वाँ, हिंदी में विश करने वाले तुम पहले इंसान हो, कुम आन हेलो, ग्लैड तू मीट यू तुम मेरे भाई के फ्रेंड हो, नाई अरे तू कौन हो तुम, दुश्मन हो उसका, लगता है गले में प्राब्लम है, कौन सेर, ये ट्राइलिट कहां जाना है, सभी जहां जाते हैं वही जाओ ना, जाओ यहां से, शेट अप, इन्हें जो भी पूछना है सिर्फ मुझसे पूछेंगे, सुनो, तुम आगे जाओ, क्या सर, ये कौन सा तरीका है, आगे जाओ बोल करके पीछे उमली दिखा रहे हैं आप, और वो आदमी यहां से सीधा चला जा रहा है, ये ड्रिंकर्स लेंगवेज है, तुम नहीं समझोगे, सर जुकाने के लिए ठेंगा दिखाते हैं, सर जुकाने के लिए, तो फिर खान कार्यका तो नजरा नहीं रहा है, पर मैं बताना चाहूंगा कि होने वाला दमात इसी भीण मेर हैं, देकार सस्पनस रखने चे या फायदा है, मैं चाहता है कि लडका सामने आजा, धंधय, बुलायो से, कम आन, कम आन, ओ सिती कम आन, कम आन, क्यो प्लीस में?? hierarchy यही है वो लड़का, मेरा होने वाला दामाज प्रणाव, आजा, बुके उसे पकड़ा दो, बुके उसे पकड़ा दो, थांक यू, आआ, आए, 준से पकड़ा दो, आए, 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 से सक्राव के डामाज प्रक भुके आए, बुके उसे का Аब करे दोगे थालतवा दो, तो, आए, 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 आए... आप अ कि नुकार अ कर दो किला है दो प्रादाह केची आउप अ अ अधिन्ट यह खेलिड़ फ्रेंट प्रभू सो है अधिन्ट इस अधिन भीड़रों जैंट तो हम जीड़़ अ कई श्रेट माण से अधिन श्रिवा श्रीवा पता निए कहां चला गया कि शिवा कि तुम अचानक पहां से चले क्यों आए इतने उदास क्यों हो कुछ ले प्रताप तुम्हें अच्छा नहीं लगा क्या बताओ ना शिवा प्लीज बताओ ना आई लव यो वाट मैं तुमसे प्यार करता हूं आई लव यो इस शहर को ये हुआ क्या कहीं राग है तो कहीं धुआ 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 क्यों कोई कुछ नहीं बोलता चुपचाप धुए को क्यों जहलता हो गई परताश्त की अब इंतहा बुझे सिग्रेट पीडी दिखे जलती जहां पबलिक प्लेस पर सिग्रेट पीना मना है उलंगन करने पर होगा जुर्माना धुम्रपान ना करें ना करने दें धुम्रपान बढ़ेगा मेहंगा खुशी कौन नहीं चाहता लेकिन किस कीमत पर धुम्रपान नहेंगा पड़ता है दुम्रपान आपके लिए हानिकारक है और आपके चाहने वालों के लिए भी दुम्रपान पड़ेगा मेहंगा सिग्रेट पीना कैंसर का कारण और जान लेवा है शाराब पीना सेहत के लिए हानिकारक है रभू मुझे कुछ बात करनी है तुमसे शिवा तेरा दिमाग खराब हो गया क्या कोई लड़की तुछ से फ्रेंडली बात कर रही है तो तुछ जाके सिधा उससे आई लव यू बोल देगा अगर ये बात प्रताब को पता चली तो संध्या की लाइफ बरबाद हो जाएगी ये कभी सोचा है किसी भी लड़की के मंगनी के दिन उससे विश्यू हैपी मैरिड लाइफ कहा जाता है आई लव यू नहीं कहा जाता प्यार करना कोई गुना है क्या मैंने कब कहा प्यार करना गुना है अगर प्यार करना गुना नहीं है तो वो मंगनी से पहले हो या फिर मंगनी के दिन हो या फिर मंगनी के बाद हो सब बराबर है हमारी मौत कब आएगी ये हम नहीं कह सकते उसी तरह कब किस से प्यार हो जाए ये भी हम नहीं बता सकते तो ऐसे वक्त ये बात नहीं बोलनी चाहिए ये किसने बोला? शिवा, मैंने ये नहीं पूछा कि तुमने कब कहा मैंने पूछा कि तुमने क्यूं कहा संधिया, इससे क्या पूछना? चल उट, और संधिया से सौरी बोल प्रभू एई, मुझे कुछ नहीं सुनना है जस से सौरी बोलता हूँ वो दिन याद है तुम्हें जिस दिन मैंने तुम्हें गुंडों से बचाया था तब तुमने मुझे किस किया था? उस दिन हम दोनों के बीच कुछ नहीं था मैंने जो हेल्प की उसके लिए तुम थैंक्स कह दे दी तो भी बहुत था लेकिन तुमने मेरे गाल को क्यों चुमा ये बता दो मैं सौरी बोल दूँगा मेजर सहाब के घर में तुमने मेरे सामने क्या कहा? कि जो तुम्हे समझेगा तुम उस लड़के से शादी कर लोगी ऐसा क्यों कहा ये पहले बता दो मैं सौरी बोल दूँगा इस संसार में रोज काफी लोग बीमार होते हैं लेकिन मेरी तबिया ठीक नहीं ये सुनकर तुम भाग कर क्यों चिले आई ये बता दो मैं सौरी बोल दूँगा तुमने कहा कि जब तुम मुशे बात करती हो तो तुम्हारा टाइम पस कैसे होते पता नहीं चलता फिर तुमने क्या कहा हम दोनों की सुझ बीकुल एक जैसी है पहले ये पताओ तुमने ऐसा क्यों कहा मैं सौरी बोल दूँगा शिवा, तुम चीजों को गलत तरीके से ले रहे हो, एक अच्छा फ्रेंट होने के नाते, तुम्हारी तबियत खराब है, सुनकर देखने चले आई, हाँ मैंने कहा था, कि जो मुझे समझेगा मैं उससे शादी करूँगी, बट I wasn't serious, it was just a joke, और मैंने उस दिन तुम्हें किस वक्त से, मैं कितना डिस्टब हुआ हूँ या मैं ही जानता हूँ, और यही कारण है कि मेरा दिल तुम्हें चाहने लगा है, अचानक यूँ ही हुए किसी इंसिदेंस से, या मजाक में हुए कोई छोटी बात से, किसी इंसान को, किसी से भ्यान हो जाता है क्या, एक लड़क से लेकर मरने तक इंसान की जिन्दगी सौ साल की होती है, लेकिन प्यार होने के लिए एक मिनट भी नहीं लगता, एक सेकंड, एक सेकंड भी बहुत होता है शिवा, मैं शादी से पहले हुए प्यार को नहीं मानती, शादी के बाद, हस्बन और वाइफ दोनों एक दूसरे पर पूरा भरोसा करते हैं, मैं उसी को सच्चा प्यार मानती हूँ, मेरी दोस्ती को शायद तुम प्यार समझ बैठे होगे, लेकिन मैं जहां तक समझती हू मैंने ऐसा कभी नहीं सोचा, हम दोनों के बीच, ऐसा कुछ भी नहीं है शिवा, और जो कुछ भी हुआ, वो एक एक्सिडेंट था, अगर उसे तुम प्यार समझ बैठे हो, तो आम वेरी सॉरी तुम अमेरिका में पढ़ी लिखी हो न, वहाँ पर एक लड़की का किसी लड़के के साथ घूमना फिरना, आश करना, जानकर किस करना या अंजने में किस करना, बहुती साधारंड सी बात होती होगी, लेकिन हमारे देश में ऐसा नहीं होता, हमारे देश में कोई लड़की जो चाहता है वो मैं कहता हूँ और जो दिमाग सोचता है वो मैं करता हूँ यह तुम भी अच्छे से जंगती हूँ इसलिए मैंने तुम्हें आई लव यू बोला सॉरी मेरे और प्रभु के बीच जो दोस्ती है उसमें दरार नहीं आनी चाहिए इसलिए कह रहाएं सॉरी लरान इदरा क्या हो मालिक गमले का कच्रा साफ करके पानी डाल दे इसमें अभी कर देता हूँ जल्दी कर कटर चड़ा लो या अधा लगा लो या अंगुर की बेटी में कोको कोला मिला लो अपना होने वाला दमादाज घर आर तुम एक दिन शरा पी बिना रहनी सकते क्या गमले के कच्रे को साफ करके पानी डालने के लिए आप ही ने कहा न तो आपका सगा भाई ओन ब्रदर उससे पीने से रोक रहे हो अब 24 घंटे पे नहीं क्या ज़रूद आप 24 घंटे बडबड करते रहते हो कि नहीं रेष्ट के लिए घंटा मूँ बंद करके देखो जेना मुश्किल हो जाएगा भाई या शराव ने तुझे अपने बस में कर लिया है अब अगर यही तेरी जिंदी है तो इसी में मार ल किसलिये दाया पाउं पहले अंदर रखे क्यों बाया पाउ रखने में क्या प्रॉबलम है बुजरुकों का कहना है कि दाया पाउं रखकर आना खुभ होता है तुम्हारे घर में कोई बड़ा चाकू है क्या चाकू, किस लिए ।पना भॉया पैर काट देता हूँач हमें दो पैर क्यों दिये हैं एक ही पैर देता ना ऐसे में एक दांग लेकर इंसान हासी खुशी जी लेता राइट इससे किसी सदी में ऐसी दक्यान उसी बाते सुनना मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है आप बात को समझे ना यह बात बोल रहा है क्या लिटिल बिट तुम आ हाई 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 इस साड़ी में कैसी लग रही हूं साड़ी अच्छी है ना क्या कुछ खास नहीं हां ऐसा क्यों कह रहे हूं मेरे फ्रेंज में कहा कि बहुत अच्छी लग रही है ऐसा का हां अगर कोई हमारे ड्रेस की तारीफ करे तो समझो वह अच्छा नहीं है तो कोई अगर यह कहे कि यह ड्रेस तुम्हारे उपर अच्छी लग रही है तो बात बनती है क्या हुआ अब है क्या है यह वह क्या है ना सबके सामने मिक्स करूँगा तो अच्छा नहीं इसलिए उपर से ही मिक्स करके लाए तू नहीं सुदरेगा कि 21 सदी में यह 20 सदी का ख्याल रखता है अब साब इट भाया मुझे कुछ पूछना है एक बात बताओ आपके सेंटिमेंट्स को मैं नहीं समझ पाया आप दाया हाथ से क्यों खाते हो बाया हाथ से क्यों नहीं अंकल उपर वाला ने इंसान को दो हाथ दिया है एक हाथ खाने के लिए और दूसरा पता है पता है तो फिर क्यों पूछते हो लाइफ में हमेशा सेंटिमेंट्स होना चाहिए जिसके अंदर सेंटिमेंट्स नहीं है वो इंसान नहीं है इस वेस्ट क्या बताओ दमाजी इसमें ऐसी कोई चीज नहीं है ना सेंटिमेंट्स है और ना ही डिसेंसी टाइनिंग टेवल पर टॉलेट की बात करता है और टॉलेट बेटके खाने की बात करता है अजीव है यह मुझे लगता है हॉस्पिटल में पैदा होते ही इसे शाय बात कर रहा था वो कौन है लड़का कौन सा टॉल एंसम गुड़ लुकिंग टू ओ शिवा ही इस बाइफ्रेंड फ्रेंड ओके तो तु यहां आए पहले यह बता टेलीफोन का बिल भरने के लिए तुझे जो पैसा दिया था तुने भरा की नहीं भरा नहीं उसे मैंने किन है अरे बाप रे आज कल के नौजवानों से तो मैं बेजार हो गया हूँ किसी लड़की से प्यार क्या हो गया कि उसकी याद में दाड़ी बढ़ा कर आशू बहा कर दिन रात घुटते रहते हैं तू ऐसा क्यों कर रहा है यार प्यार एक सिटी बस की तरह है एक जाएग कि आओ दामाजी ताश खेलोगे अरे नहीं नहीं पैसल आगा नहीं केलती बस टाइम पास करते हैं नहीं मैं ताश नहीं क्यों हो शराव और ताश दोनों एक जैसे ही है लट चूटती नहीं है अहां इस लिए ताश खेलता ही नहीं हूं है केलते हुए देखता भी नहीं मैं तो वहां रुकता भी नहीं हो गया शुरू हो गया मेरा सब कुछ चला जाएगा तवाज जी मुझे तुम जैसा बेटा मिल गया मेरा जीवन धन्य हो गया आज के बाद मैं भी कभी ताश के पत्तों को हाथ नहीं लगा हूँ अरे मेरे पास अच्छा पत्ता लेकर आप वेकार में यह इभ दोह गया तुमने तो कहा था कि तुम्हें नहीं आई तो एक जैसा एक जैसा इसकी लट चूटि नहीं रुटती ने, इट्स एन अडिक्शन, सही का, एडिक्शन, समझ में नियाता ये कैसा इंसान है, हाई प्रताब, हाई, वाउ, ब्यूटिफुल ट्रेस, मतलब मैं अच्छी नहीं लगरे, है, तुम अच्छी हो, तभी तो ट्रेस तुम पर अच्छी लग रही है, चले, I like it, man, I like it, आप लोग अंदर जाए, या, टेकिन ओन टाइम, या, टेकित, हाई, बासु, हाई, हाई, शुबा, हाई, तुने कहा था कि आट बजे किसे से मिलना है, क्या, कहा था ना, हाँ, कहा तो था, हाई, आपने अपना नाम नहीं बताया, पूछेंगे तब तो बताऊंगा, जब सामने वाला अपना नाम बताता है, तो खुद का नाम बताना मैनर्स है, मैनर्स, तो फिर मैं अपना नाम बताऊंगा तो तुम फिर अपना नाम बताऊगे, ओ गौड, ओके, अगर तुम इतना फोर्स करके पूछ रहो तो अपना नाम बताई देता हूँ, मेरा नाम है अटल बिहारी वाजपे ये बताऊंगा तो तुम मानने वाले तो हो नहीं रूम बॉय कहलाने वाला इतना चोटा आदमी भी नहीं हूँ मैं मेरा नाम है काले कोईले की खान काला रंग हमारे गाउं में वैसे किसी को पसंद नहीं है इसलिए मैंने अपना नाम शॉट करके केके कर लिया जूठी शान बगारने वालों के बीच मेरे जैसे लोगों की इज़त कहा है पता है लास्ट वीक मेरे दादा जी को एम्प्लॉइमेंट ऑफिस से काड आया था उसे उनके समाधी पर चड़ाने के अलावाद दूसरा कोई रास्ता नहीं था उस दिन के बाद से मैं सुबह सुबह चास रात को बियर दोस्तों के साथ घूमने के लिए उनकी कर पडोसियों के साथ बियर बार जूचो पाटे इन बिहार वहां मिले मुझे चीटर हजार अब मेरे पास बचाया सिर्फ अंडर वियर यार अब बता उसे कैसे बचाओं मैंने नाम पूचा क्या नाम नहीं पूचा लेकिन अपने बारे में बताते समय मैं अपना डिटेल बता देता हूँ यही मेरा मैनर है ओके ओके मिस्टर केके मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई ड्रिंक्स अगर आप पिना चाहें तो हैं साहाब बेहोशी के हालोत में है क्या सर अल्रेडी है मेरे पास तुम्हारे हाथ में ग्लास क्यों नहीं है नहीं मैं शराब नहीं पीता सिर्फ आज ही नहीं पी रहो या कभी नहीं पीते हो पीता था लेकिन छोड़ दी क्यों? प्यार की खतिर इंट्रेस्टिंग जो प्यार में हार जाता हो शराब पीता है और तुम कह रहें हो तुमने शराब छोड़ दी है आइए आप किस से प्यार के बारे में पूछ रहे हैं? ये इनसान प्यार की बहुत इज़त करता है ये कभी प्यार को बदनाम नहीं कर सकता वो चाहे जो भी वो इसे फर्क नहीं पड़ता फिर वो चाहे किसी अरब पती की बेटी ही क्यों नहो ये हमेशा के लिए पीछे हट जाएगा ये है सच्चा हिंदुस्तानी हेलो मैंने सवाल उनसे किया है सौरी सर ज़रा ज़्यादा इमोशनल हो गया था सर शराव पी कर या दाड़ी बढ़ा कर या जान दे कर कोई प्यार को जिन्दा नहीं रख सकता प्यार को जिन्दा रखने के लिए खुद का जिन्दा रहना ज़रूरी है इसलिए दुख में भी इन्सान को हसना चाहिए वेरी गूड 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 क्या लग रही है क्या मस्द घज्रा है यार देखना या अंटी एक दो मस्द है यार यहां तो लंगुर के साथ है अंगुर सर क्या चाहिए है मुझे आंटी चाहिए नई शिवा अपने आपे कंट्रोल कर प्लीज उस बुड़े की क्या किस्मत है कास अपनी भी अश्योत है जाप आरे ज़रा नस्दीक से देख अरे रे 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 वो तो करना ही है अरे पहले खाना खाना आया है ना अरे भाई खाना बाद में उसके बाद वो खाएंगे तो बात तो समस्ता है ने बहुत बजाएगा इस बात बातुת 省ख़ इस भी स्विप अरे वाल झाला। खजैंग से कर नार नियोँ उराााा application उरार उराक वुँआ यानि बाहर जाकर लड़ो एए रुक तु मेरा गुस्सा उन सब पर क्यों उतार रहा था उन लोगों ने औरत के साथ बत्तमीजे की इसलिए मारा उन लोगों को मारते समय उस औरत का हजबन कितना खुश हो रहा था इसलिए मैंने मारा वो लोग किसी के साथ कुछ भी करें तुझे क्या वो अकिला बेचारा किसी का क्या भीगाड लेता चार लोग मिलकर किसी एक को धमकाएंगे तो कोई भी डरेगा देख प्रभू दूसरों को हद से ज्यादा तकलीफ पहुंचे तो वो में देख नहीं सकता मेरा दिल जो चाहता है वो में बोलता हूं दिमाग जो सोचता है वो में करता हूं क्या बात है क्या बात है I like it man I like it ओके प्रताप मिलते हैं ओके गाइस सी उ संध्या अब चले भी लोग लास तो लोग लास तो साइड़ी चीब काइस ये बताओ ये शिवा जो है तुम्हारा फ्रेंड है ना कमाल है लोग तो बात कर लेते हैं तो भी फ्रेंड बन जाते हैं लेकिन ये तो फ्रेंड होते भी अंदेखा करके निकल गया शिवा मुझे तुमसे कुछ बात करनी है अभी बात करना ज़रूरी है जी हाँ बोलो रेस्टों में तुमने सबसे बात की लेकिन मुझसे हेलो तक नहीं कहा मेरे हेलो कहने से तुम्हारी शादी रुख जाएगी हेलो से मेरी शादी का क्या लेना देना मैं तुमसे पहले हेलो कहूंगा फिर तुम पुछोगी कि तुम कैसे हो जिस लड़की के साथ मैं प्यार करता हूँ वो किसी और के साथ डिनर डिसकों में घूमने जाए अच्छी बात नहीं है अगर मैं ऐसा कहूंगा तो तुम्हारा होने वाला हजबंड तुमसे शादी करेगा और तुम ऐसा क्यों कहोगे क्योंकि यही सच है क्या सच है तुमसे अगर दो लेकिन मैं नहीं करती मुझे उस बात के कोई परवा नहीं है प्लीज शिवा जो हो गया उसे बोलकर फ्रेंस की तरह नहीं रह सकते क्या कहा फ्रेंस तुमने जरा भी सोचे बीना या समझे बीना ये डायलोग कैसे बोल दिया फ्रेंस फ्रेंस बेकार वक्त में तुम फोन पर घंटों बाते करती थी जब बोर होती थी तो पूरे शहर में घूमकर मेरे साथ आइसक्रीम खाती थी टिकिट ना मिलने वाली फि मैं सच में जानता इसले पूछ रहा हूं मानना पड़ेगा तुम्हें सारी बात फ्रेंट्शुप पर ही खतम कर दी ये बात तुम मेरे भाई के सामने कहती तो अच्छा होता शिवा प्लीज ट्राइट अंडरस्टैंड मी देखो यार संधिया मुझे तुम्हारी तरह तो बेज़ती होगी ना हलो हाँ हाँ मैं आरहू है तरह मुझे फोन आये था अरूना नाम वह इंस्पेक्टर साब से पूछे शर्बरूना नाम का कोई वह अंदर अंदर जाकर देखो कि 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 मैं खुद खुशी करना चाहते थी पुलिस पकड़कर यहां ले आई यह लोग मुझे मरने भी नहीं देते मुझसे पुछा कोई पहचानवाला है क्या तब मैंने प्रभू के घर का नंबर दिया लेकिन वो यहां नहीं आएंगे मुझे पता था इंसान की जिंदेगे में कई दूफान आते हैं इसके लिए कोई अपनी जान देता है तुम बस एक फोन कर देती लेकिन तुम तो हम सबको भूल गई हो ना फोन करके मैं क्या करती क्या बताती प्यार पे भरोसा करके मैं जिसके साथ भाग गई थी वो मुझे धोखा देकर चला गया ये कहती एक नाएक दिन वो लोट कर आएगा यही सोचकर मैं उसका इंतजार करते करते यहां तक पहुच गई मेरे अपने मुझ से पूछेंगे कि तुम्हें प्यार के बदले में क्या मिला तो क्या मैं उसे कहूँगी कि मैं प्यार में तबाह हो गई बरबाद हो गई अपनी इज़त बेच कर जीने से तो अच्छा है कि मैं जहर खाकर अपनी जान ही दे दूँ इस हालत में अपने घरवालों को मैं कौन सा मूती खाऊंगी अपनी बहुत है नुष मैने कुछ काया नगी है मुच्छ भूत पुख लगी है घाई अए भी है तो कहां चला गया था कि आ है यह यह खुद आई कि तू लाया यह खुद नहीं आई है बलकि मैं इसे यहां लाया हूँ तुम अंदर चुलू चलो याद है यह उस दिन हम सब को छोड़ कर चली गई थी जिस पर भरो सके वो भी से छोड़ कर चला गया पुलिस स्टेशन में यह बिचारी अनात की तरह तड़ रही थी मुझसे कहने लगी कि खाना खाय वे बहुत दिन हो गया मुझसे साहा नहीं गया इसलिए मुझे जो करना चाहिए वो मैं करना हूँ हाई प्रभू प्रिया ने बुलाया है शादी की शॉपिंग करने जाना है क्या हुआ प्रभू इतने उदास क्यों हो एनी प्रॉब्लम वो अरुणा वापस लोटाई है अरुणा ओ जिसकी शादी शिवा के साथ क्या हुआ प्यार के लिए हम सब को छोड़ कर चली गई थी और आज देखो मुझ काला करके वापस फिर उसी घर में आ गई है जिन्दगी को खेल समझ कर रखा है उसने यह क्या है प्रभू उसका दुख बाटने की बचाए तुम यहां कर बैठे हो मैंने पापा को फोन कर दिया है अब उनको जो करना है वो करेंगे यहां लोट कर कीव आई वहीं मर क्यों नहीं गई ए तुम चुपढा हो तुम तुम आरे ही लाग कर्यायर का नतीजाच जेस दिन तुम घर से भागी थी उसी दिन तुम मेरे लिए मर गई थी फिर तुम यहां क्यों आही तुम्हें हमने सर आखो श्रीवा इसे कहो यहां से चली जाए इसे बाहर जाने के लिए नहीं रह सकती है तुम्हारी जिन्द की आज बरबाद है तो इसी की बजह से हमारी सारी खुशों को छीनकर हमारे मुँपर ठुक कर चली गई थी ऐसी नीच लड़की के लिए हमारे इस घर में कोई जगे नहीं है इसे कह दो यो चुपचाप चली जाए शादी के मंड़प से भागने के लिए ये अकिली जिम्मेदार नहीं है हम सभी जिम्मेदार है इसके हर खौईश आप बच्पन से पूरी करते आए हैं लेकिन शादी से पहले आपने मेरे बारे में इससे पूछा कि ये मुझे पसंद करती है या नहीं नहीं मैंने नहीं पूछा लेकिन ये तो बता सकती थी कैसे एक जवान लड़की अपने बाप से दिल की बात खुल कर कैसे बता सकती है माबाप बेटियों का आखों का तारा कलेजे का टुकड़ा समझ कर पालते हैं लेकिन जब वो बड़ी हो जाती है तो बड़ों को अपनी जित के आगे बेटी के आसो क्यों नहीं दिखाई देते हैं पान पट्टी वाला जब तक बाप से बेटे का करजा नहीं मांगता, तब तक बाप को ये पता नहीं चलता कि बेटा सिक्रेट पीता है। आपके बेटे को हमने बीच पर देखा सिनेमा हॉल में देखा ये बाहर के लोगों को पता चल जाता है। लेकिन वो किसे से प्यार करती है या माबाप को पता नहीं चलता। अपनी जिच छोड़कर अगर हर माबाप अपने बच्चों के दिल में क्या है ये पहले जाने की कोशिश करेंगे तो कोई भी लड़की अरूना की तरह मंडब से नहीं भागीगी अरूना घर लोटाई है तो आपको खुशी होनी चाहिए मामा जी अगर मैं दुबारा इसे गाउन ले गया तो गाउन वाले क्या कहेंगे क्या मैं सर उठाकर चल पाऊंगा आज तक आप सिर्फ गाउन वालों के बारे में ही सोचते हैं अपनों के बारे में नहीं आपके बारे में सोचने के लिए गाहां वालों के पास कोई टाइम नहीं है मामा जी वो खुदी अपने प्रॉब्लम्स में उल्जे हुए है बेकार में उनके बारे में सोचकर टेंशन मत लीजी अब बेटी पैदा करने के बाद उसकी शादी करवा कर सिर्फ ससुराल भीजना ही माबाप का फर्ज नहीं होता उसके अलावा भी बहुत सारी फर्ज होते हैं अगर किसी समस्या के कारण बेटी ससुराल से लौट आई है तो उसके आशों पुछने के लिए भी माबाप को तयार रहना चाहिए इस बात को ज़रा समझिए माफ करना अधर यहां पर अब तुवा का जाना है साब तिलक नगर जाना सुबह सुबह तिलक नगर के लिए पच्छत्तर रुपया बहुत ज़ादा है फिर सौ रुपय दे दीजीगा अरो गया बात है तुम मेरे जैसे हो बैटो बैटो मिल जाएगा इतनी जल्दी तिलक नगर आ गया ड्रेवर आख बंद करके खोलने से पहले तुमने तिलक नगर पहुंचा दिया बहुत अच्छा तिलक नगर देखो बुरे मत मैनना सुबह सुबह शराप पी कर गाड़ी चलाना तुमारे लिए भी अच्छा नहीं मेरे लिए भी अच्छा नहीं यह लो सौ रुपे चुटते रख लेना एप एप कीप दचेंज अरे यह किया मैं लटकर फिर से अपनी जेगे पर आ गया क्या किंग अड़ी बार लगता है तिलक नगर के बगल में इसका ब्रांच खुल गया है राइवर मुझे जल्दी से थोड़ा जल्दी ठीक है सर ब्रेदर आप कहा के हो मेरी यही की पैदाईश है पूछ क्यों रहे हो कहा जा रहो तिलक नगर जा रहा हो एई तो है तिलक नगर सुबह से टाइट है क्या आहां सर ठीक है सर बाद बें मिलता हूँ है है का जा रहो है बाई तु एक नमबर का दारू बाजी ये सारी दुनिया जानती है तुझे तिलक नगर कौन साय कहा है कैसे पता चलेगा लगता है ये चोटा बच्चा अभी अभी बेर बार से आया और इ आये सर यही तिलक नगर है ये भाई तुझे क्या हो गया हर कोई अपने एरिये को छोड़कर दूसरे के एरिये में जाकर लफटा करता है लेकिन मैंने आज तक ऐसी कोई नौबत नहीं आने थी ए बाई उधर देखो किंग ओडी का एक बोर्ड लगा हुआ है ना है वहां की दो चीज बहुत ही फेमस है यहां का एक पुराना मुर्गन का मंदिर और दूसरा ये बार वहां पर कोई जाना नहीं चाहता और यहां पर किसी को सीट नहीं मिलती है ऐसी जगा है यह समझे यह तिलक नगर है और यह किंग ओडी का ब्रांच है तुम्हारे सामने हाथ जोड लार्ज इस तरफ क्या यह तिलक नगर का ब्रांच है ना तो फिर यहां से आगे चलके लगाते हैं में ब्रांच यह तो बहुत अच्छी बात है चलो अच्छा आटो में बैट जाओ तुम्हार थे खड़ा है यहां पर अध्राइवर हमने ऐसे ही एक आद्वी को तिलक नग खाना खाया ठीक है मत खाओ खाना तुम लोग मुझे भूक लगी है यहां कुछ डिसाइड नहीं कर पा रहा हूं बहुत कंफ्यूज हूं यार अरे बटुगनत येस तु कभी तो एड़्यस कर लिया कर यार कल का जो था वो सब मैंने खा लिया तुझे चिकन बिर्यानी चल वेट वो तो मुझे नहीं पता इस संडे से बच्चा निकलेगा फिर उसका मुर्गी बनेगा उसके बाद चिकन बिर्यानी ये वेट चला मत क्या कर सकता था मैं घर में गैस नहीं है क्या बनाता मैं बताओ तो एमजनसी में पडोसियों से कुछ ले लेता ना अरे पडोस मे इसका खाना खाकर अरुना फिर से घर छोड़कर भाग जाएगी शिवा मैं जा रही हूँ सॉरी किसलिए नहीं तुम हमेशा हस्ती खेलती रहती हो यहां आकर हमारे प्रोब्लम में तुम भी उलच गई ऐसा कुछ नहीं है मैं तो अरुना से मिलने आई थी रभु ने मुझे सब कुछ बता दिया है तुमसे एक बात पूछू शिवा बोलो तुम अरुना से नाराज हो क्या मैं क्यों नाराज होंगा क्यूं उसने तुम्हें ठुकरा दिया था ना ठुकरा तो तुमने भी मुझे दिया है तो क्या मैं तुमसे भी नाराज हो जाऊंगा भले अरुना उसके चाहने वाले के साथ भग गी तुमने भी मुझे नापसंद करके ठुकरा दिया उस बात से नाराज होकर क्या फाइदा ये तो सबका नीजी मामला है तुम हर बात को गलत तरीके से क्यों लेते हो मैं सही तरीके से ही लेता हूँ लेकिन लोग ही मुझे समझ नहीं पाते है शिवा मैं गाड़ी नहीं लाई हूँ तुम मुझे घर तक ड्रॉप करतो के एक मिनिट प्रभू प्रभू किसलिए तुम्हें ड्रॉप करने के लिए क्यों तुम नहीं कर सकते संधया बाइक पे जो पीछे बैठती है वो या तो माह हो सकती है बहन हो सकती है या फिर शादी की हुई बीवी फ्रेंडली एक लड़की को नाइट में बाइक पर बिठा कर ले जाना मेरी आदत नहीं है एक मिनिट रखो मैं प्रभु को भेशता हूं आई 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 यह क्या लेंगे आप लोग कॉफी टी बोनवीटा हॉलेक्स हमसे पहले यहां कोई कस्टमर नहीं आया गया इस आर लेटेस मॉडल डारेक्टली इंपोर्टेट फ्रम इंडिया यह अच्छी लग रही है ना खास नहीं है यह बेटर रहेगा मुझे यही पसंद है तो मैं पैक कर दूसार यह कपड़े यह कहने यह सब दूसरों को दिखाने के लिए पहनते हैं खुद के लिए नहीं खुद के पसंद से ज्यादा दूसरे की पसंद की यह चीज को सिलेट करना अकलमंदी होती है समझ गई ना आई थेंग यू गाट इट ओके इसे पैक कर दीजिये और क्या चाहिए रिंक्स कान का नहीं उंगली का यह ठीक है मुझे यह पसंद है तो इन सब का बेल बनादू वानम संध्या अंगुठी हमेशा हमारे हाथ में ही रहती है ताकि उसे हम बार-बार देखते रहें सो दूसरों की पसंद से ज्यादा जो तुम्हे पसंदो और मुझे पसंदो उसे खरीदना अकलमंदी है क्या भी रहा है आई तेंग पैक कर दो इसे एक्सक्यूज मी सर मुझे एक छोट असा डाउट है जो ड्रेस मर्द लोग पहनते हैं वो औरों की पसंद की होनी चाहिए या अपनी पसंद की होनी चाहिए क्यों तुम्हारी खोपड़ी में भूसा भरा आएगा हाँ वह संध्या है ना हाँ हाई संध्या हाई अरुना कैसी हो तो मैं ठीक हूँ ये बता तुम यहां कैसे गहने खरीदने आई हूँ अभी से उन्हें ट्रेनिंग दे रही हूं अच्छा अरुना ये प्रताब है इनी से मेरी शादी होने वाली है ये अरुना है तभू की सिस्टर अब कुछले हैं और आफ आइं इनी से मेरी शादी होने वाली है कыт कि अरुना कैसी हो तुम यह सवाल मैं तुमसे नहीं करूँगा क्योंकि मैं जानता हूँ तुम मुझे देखते ही मुझे भड़क जाओगी मुझे जो गलती हो गई उसे सुधारने का मुझे एक मोखा दो यह कहके गिरगडाओंगा ऐसा सोच रही हो उसे चौड़कर मेरे साथ भाग भगए यह लड़की तुमसे अमीर बहुत अमीर है तो दुमने भी घलत करा है अगर मैंने घलत किया है, तो तुमने भी गलत किया है प्यार तो एक एंटरेटैन्मेंट है जो चाहे वो पर सकता है लेकिन शादी एक बड़ी जिम्मेदारी है इसके लिए मुझे पैसे चाहिए इसलिए मैं सोच समझ के एक पैसे वाली से शादी कर रहा हूँ लेकिन तुम्हें इस बारे में कोई चिंटा करने की ज़रूत नहीं है ओके? ओहुँ इंडियन लड़कियो ना अरुना, शादी खत्म होते ही पैसा मेरे हाथ आ जाएगा उसके बाद तुम्हें किसी बात की कमी नहीं रहेगी रखेल बनाऊँगा क्यों रे? तुन्हें मुझे त्वे बात की जागर समझ रखा है तुझे एश करने के लिए पैसा चाहिए और आयाशी के लिए लड़की चाहिए ना यह अरुना तेरे लिए कब की मर चुकी है निकल जा यहां से, निकल जा अब मैं तेरी अच्छे से खातिरदारी करूँगा तो बिल्कुल यही सोच रहा होगा लेकिन मैं ऐसा नहीं करूँगा तु हमारे ही घर के अंदर घुसकर हमारे प्यार को छीनकर हमारे घर का नमक खाकर हमारी ही घर की लड़की को रखेल बना कर रखूँगा ऐसा कह रहा है तो बता अब मैं तेरा क्या करूँ कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा है ना सही है लेकिन मैं कुछ नहीं करूँगा क्योंकि लड़की के हाथ से थपड़ खाने वाला तू मेरे हाथ से नहीं खा सकता तेरी आउकात ही नहीं है तेरी इतनी कमीनी हरकत के बाद भी मैंने तुझे घर से ऐसे ही जाने दे दिया तो सूच तेरी आउकत क्या है मेरा हाथ उठने से पहले ही तू इस तरह डर रहा है मारूँगा तो क्या होगा आप सुन आज के बाद दुबारा कभी मुझे नजर भी मताना तो क्योंकि दुबारा अगर तू मेरी आँखों के सामने भी आया तो वो तेरी जिन्देगी का आखर ही दिन होगा चल निकल चल निकल यहाज बहुत बहुत शुक्री आरून क्योंकि जब वो यहाँ आकर अपना दुख़डा सुना रहा था तो मुझे ऐसा डर लग रहा था कि कहीं तुम उसके भैकावे में न आ जाओ क्योंकि अगर तुम ऐसी गलती करती तो वो तुम्हें अपने पैरों की जूती बना कर रखता और वापस तुम उसके धोके का शिकार हो जाती अपनी गलती का एहसास होने के बाद सामने वाले को सबक सिखाना गलत नहीं है लड़कियों के आशु बहुत कीमती होते हैं उन्हें ऐसे खुदगर्ज कमिनों के आगे वेस्ट मत करो क्यों भाई तुम्हारा पेट्रोल खता मोगया लिफ्ट चाहिए क्या इस जिस्मों को लिफ्ट नहीं सर इस पेट को फूड चाहिए सर पेट को फूड चाहिए बागल खाने से आए हो क्या तुझे शरम नहीं आती टकला खोपणी देखो पढ़ा लिका लगता है पैंट शेट पहना हुआ है तेरे जैसे लोग अगर ऐसा करेंगे तो हमारे जैसे लोग क्या करेंगे बता पूरी रात मैं जी जान से मेहनद करता हूँ लेकिन बाल बच्चों का पेट नहीं भर पाता है बाल बच्चों को बीच में मतला जीते हैं शान से मरते हैं शान से ऐसे वीरो का देश है ये जिन्दा रहने पर एक गिलास पानी मांगो तो भी नहीं मिलता, लेकिन मरने के बाद गंगा जल पिलाते हैं, ऐसा देश है ये, समझ गया ना, जब तक अपने बाजू में बल है, तब तक अपने ही पसीरे की कमाई खानी चाहिए, ये किस ने कहा सर, भावेंदर, भारती, दा इसलिए हाथ पर हाथ रख कर मत खड़े रहो, अब तक जो काम करते आये हो, उसी काम को पूरी शिद्धत से करते रहो, कल से मैं ऐसा ही करूँगा सर, कल से करेगा, कल करे सो आज कर, आज करे सो अब, पल में प्रलय होएगी, बहुरी करेगा कब, चल जा के अभी से शुरू क जालों, मेरे पास तो कुछ भी नहीं है, भाई, काका, देख यह हाथ है, और यह हत्यार है, करक्त है, मैं नहीं तुझे गलत सलाह दे दी, यह ले, मैंने सोचा था, मेरा मूह ही खराब है, लेकि तो टाइम भी खराब है, टाइम, चल घड़ी निकल, लगता है, मेरी घड़ चल दी, कर, अगर तो इसी तरह से सबको लूटता रहेगा, तो इस गाहों में लोग कैसे चैन से रह पाएंगे, अरे हाँ चैन, गले से चैन निकल, यह तो मुझे लूटता ही जा रहा है, अब लगता है, मुझे अपना मूह बंद रखना पड़ेगा, ले, चल मेरे गले मे चल, उस बेवफानेता की तरह है, तेरे हार के लिए मैं तुझे हार पहना रहा हूँ, चल मेरे बाप, अब मुझे छोड़ दे, फ्रेंड की बाइक लेकर आया हूँ, यह चल बाइक भी छोड़, बाइक मैं कैसे छोड़ू यार, तु कहां जा रहा है, मैं वहां बाजू मे तेलन बाजार की तरफ जा रहा हूँ, और मुझे अमला घाट जाना है, बहुत दूर है, अमला घाट बहुत दूर है, तो फिर तू चल के जा, फ्रेंड बाइक के बाइक के बार है, पूचेगा तो क्या जबाब दूगा, टैंक फूल है न, अभी अभी तू फूल कराया है के गेर कौन सा है, यही है न, वो तो टार है, रे चल जाना बे, रुख जा, रुख जा, तुझे विजे कुमार से कहके न, अच्छा सबक सिकाऊंगा, ठीक है कह देना, मैं जाके मनजूला मैडम से कह दूँगा, मनजूला मैडम, तो बै कमीने, तिरे लिए एक्टर विजे कुमार और कमिशनर विजे कुमार में कोई फार्ट नहीं है क्या, लुट गया, कोई भी लड़की अगर किसी लड़के से, अचानक कभी हाथ मिलाती है, तो उसे एक शेक हैंड समझके भूल जाना चाहिए, लेकिन अगर धोस्ती के रिष्टी को तुम एक प्यार का नाम दे अंकल, आव बेटा, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, वो देख रही हो वहाँ, अमेरिका से गीताने गिफ्ट भिजवाई है, शिवा लेके आया है, कामोश के हो गई, आज तो मैं कामोश हूँ, पर अगले हफते दुलन बन कर हसूँगी, कहीं शादी के बाद तु आपको ही दूंगी, शादी में जरूर आईएगा, तो फेर सबसे पहले आउँगा मैं, और सबसे बाद में जाऊँगा, ठीक है, अंकल, मैं चलता हूँ, चलता हूँ, आटी, ओके अंकल, मैं भी निकलती हूँ, फ्रेंस को इंविटेशन देना है, ठीक है, बेटा, ओल दे टांक यू, सी ओ, आटी, बाई बेटा, शिवा, दो सालों से जिसने अंकल को एक फोन तक नहीं किया, उसे अचानक इनकी याद कैसे आई, वो तुम उनके लिए लाए हो ना, शिवा, वन मिनिट, क्या है, मेरी शादी का इंविटेशन, तुम्हें मेरी शादी में आना है, एक इंविटेशन कार्ट बेस्ट मत करो, मैं नहीं आऊँगा, क्यों? जब मैंने कहा तुम्हें मैं चाहता हूँ, तब तुमने कहा कि मैं तुम्हें नहीं चाहती, जिसे मैं चाहता हूँ, उसे किसी और की बाहों में नहीं देख सकता, बिल्कुल नहीं, सेंटिमेंट, तुम बहुत अकलमंध हो, शिवा, जब मैंने तुम्हारी प्यार को ठुकरा दिया, तो तुमने वो सारा गुस्सा एक लड़की को कुछ लोग छेड रहे थे उन पर उतारा, और अब कह रहे हो, शाधी में नहीं आना चाहते, मुझे इंप्रेस करने के लिए तुम मेजर अंकल को तौफा दे सकते हो, और उसके… करने वाले और भूल बेचने वालों के अलावा और किसी का घर बसी नहीं पाएगा, तुम्हारे दिल में जो लड़कों के लिए गलत फैमिया ना उसे निकाल दो, एक लड़की जब कुछ ठान लेती है ना, तो जिन्दगी भर कोई उसे बदन नहीं सकता, प्यार के लिए और प्यार के लिए मरने वाले लड़के ही होते हैं, एक शाह जहां थे जिन्नोंने अपनी बीवी की याद में इतना बड़ा ताज महल बनवा दिया, लेकिन संसार में कोई एक ऐसी बीवी मुझे बता दो, जिसने अपने पती के लिए एक जोपडा भी बनवाया हो, प्यार जिवा तुम लड़कियों को आता ही क्या है, अगर ओरतों को न, दुनिया में मा का स्थान नहीं मिला होता न, कोई वैल्यू नहीं होती, कौन कैसा है कैसा नहीं है, ये जानने से पहले ही 50 रुपे का नाश्ता खाकर या फिर 5 रुपे का कोन आइसक्रिम खाकर, माबाप के क किसी को बिना बताय हो जाता है, और शादी बताने के बाद होती है, लेकिन तुम्हारा तो प्यार पर विश्वास ही नहीं है, तो पता नहीं उसका रिजट्ट क्या होगा, जिसका हाथ तुम पकड़ने जा रही हो, वो आखिर तक तुम्हारा साथ देगा या नहीं, ये सुछता है, वो करता हूँ, इतने उदासके हैं, बेटी, मा, एक बात बताओ, कोई लड़का मुझे ऐसी लड़की को पावकर खुश रहेगा ना, कैसा सवाल पूछ रही है तु, बताओ ना मा, देख बेटा हर पती चाहता है, कि उसकी पत्नी फुल की तरह महके, अगनी की तरह पवित्र हो, लेकिन लड़का कैसा होना चाहिए, ये किसी ने नहीं पूछा, क्योंकि आज तक इतिहास लिखने वाले, पुरान लिखने वाले सारे पूरुशी थे, हर पूरुश को अपनी आजादी पसंद होती है, लेकिन वो ये नहीं सोचता कि पत्नी को भी आजादी देनी चाहिए, इस विशह में आज तक किसने सोचा ही नहीं, और सोच भी नहीं सकता, इससे भी बढ़कर, जो लड़के सब कुछ छोड़कर मेरी लिए आई है, उसकी हिफाज़त करनी ऐसा सोचने वाला कोई मिल जाए, तो एक औरत के लिए इससे ज़ादा सवभागी की बात होई नहीं सकती तुमने लाइबरिरी देखी उसमें बहुत सारी कितावे हो, उन्हें कोई भी पढ़ सकता है, लेकिन हमारा ये प्यार परसनल डायरी की तरह होता है, उसे जो लिखता है बस वही पढ़ सकता है, अगर उसे ले जाकर हम लाइबरिर में रख दे तो हर कोई पढ़ेगा, तो बेजज़ती होगी न? बेटी पैदा करने के बाद उसकी शादी करवा कर सिर्फ ससुराल भीजना ही माबाप का फर्ज नहीं होता, उसके अलावा भी बहुत सारी फर्ज होते हैं, अगर किसी समस्या के कारण बेटी ससुराल से लाट आई है, तो उसके आसों पोचने के यह क्या यार, चार लोगों में तीन ग्लास क्यों बना है? पीना शुरू किया, उसके बाद जब ये लुड़कते लुड़कते धक्का मुक्की खाकर मस्बूत हुआ, तो इसने वादा किया कि हम हमेशा अच्छे दोस्त रहेंगे, उसके बाद इसने पीना छोड़ दिया, उसके बाद जब वो लड़की दुबारा इसके पास अपना marriage invitation लेकर के आई थी, तब भी इसने शराब को हाथ नहीं लगाया, इतना चोट खाकर भी ये नहीं पिया, तो क्या आभी ये पिएगा, अब पिएगा ये, बोल पिएगा ये, बोल पिएगा शिवा तुने धारू पी, यार मैं तेरी इतनी तारीफ कर रहा हूँ मैंने पी है, तो उसे भूलने के लिए, लेकिन मेरे दिल में उसके लिए प्यार हमेशा रहेगा, यार मैं उसको कभी भूला नहीं सकता, इस खुशी में पी रहा हूँ हाँ, क्या, है, है, हाँ, हाँ तेरे हुतन सा जादू चल गया, मेरा दिल ये बेकाबू हो गया ना जाने कब ये भी सल गया, ते बर मेरा पूरा बदल गया करता हूँ मैं अब ये ही कामना, हर दिन तुझ से हो अमना सामना तू है मेरी रानी, बना ले मुझको राजा जो भी हुआ तेरा, दूर मुझ से तू अब ना जा तेरे हुतन सा जादू चल गया, मेरा दिल ये बेकाबू हो गया ना जाने कब ये भी सल गया, ते बर मेरा पूरा बदल गया तुझ सी कोई देखी ही नहीं, तेरी वोते लगे है सही तू ही मेरी मिष्टी दही, मिठी लगे जो तूने कही जो तू मुझ को मिल जाए, छोड़ दू मैं सारा जहा जोड़ी अपनी जम जाए, मुझ सा आशिक होगा कहा खाल करे सेरी ये कातिल लदा, हो गया हूँ मैं तो तुझ पे सिदा तू है मेरी रानी, बाना ले मुझ को रजा जोगी हुआ सेरा, दूर मुझ से तू अब न जा तेरे हुस्न सा जादू चल गया, मेरा दिल ये बेकाबू हो गया ना जाने कब ये भी सल गया, देवर मेरा पूरा बदल गया तेरा, हुआ दिल दिवाना, मैंने तुझे माना अपना, मिलके लिखे अफसाना मुझसे दूरब तू ना जना तू चापानी है गुडिया या कश्मेरी की तू है चली जाजू की तू कोई पुडिया फिर भी लगे तू सबसे भली तू लैला मेरी मैं मजनू तेरा शाती के लिए पहनोंगा सहरा तू है मेरी रानी बना ले मुझको राजा जो भी हुआ तेरा दूर मुझसे तू अब ना जा तेरे उतन का जादू चल गया मेरा दुरिये दे काबू हो गया ना जाने कब ये भी सल गया ते बर मेरा पूरा बदल गया करता हूँ मैं अब ये ही कामना हर दिन तुझ से हो आमना सामना तू है मेरी रानी बना ले मुझको राजा जो की हुआ तेरा दूर मुझसे तू अब ना जा तू है मेरी रानी बना ले मुझको राजा जो की हुआ तेरा दूर मुझसे तू अब ना जा शू़ खूब लिब खूब लिखे लिए ऑिएर खूब लूई टूब लिए खूब लिए FI खिएुब जिस लड़की ने गलती की उसे घर ले जाने की मुझे में हिम्मत नहीं थी बेटा वो हिम्मत तुमने मुझे दी मुझे बहुत फक्र है कि मैंने तुम्हारी परवरिश की चलती हूं बेटा मैंने सुचा था मेरी जित्ते की खत्म होगी पर तुमने फिर से मेरी जित्ते की सवादीर दिवाज शिवाज मुझे देखो मुझे देखो अरुना हमेशा माबाप के साथ रहना उन्हें कभी भी मत छोड़ना क्योंकि उन्हें के वज़ा से हम दुनिया देख पाते हैं अब मुझे फिर से तुम्हारी आँखों में आशों नहीं देखने चाहिए चलो चलो शिवा यार तो अरुना को इतनी हिम्मत देता है तो फिर उसे शादी क्यों नहीं कर लेता शादी कभी भी किसी का एहसान चुकाने के लिए नहीं की जाती अगर मैं अरुना से शादी करता तो उसे लगता कि मैं मजबूरी में उससे शादी कर रहा हूँ और इस बात के लिए मेरा दिल कभी मुझे इजाज़त नहीं देता और हम दोनों जिन्देगी बर कभी भी चैन से जी नहीं बाते लड़की की शादी को सिर्फ चार दिन रहे और अब तक कार्स नहीं मटें ये टाई शर्ट पहन के नवाब बनने से काम नहीं होता है लो पकड़ो कार्ट्स और काम खतम करो डाड़ी क्या हुआ? सभी फ्रेंड्स को इन्वेट किया ना? मुझे आपसे कुछ जरूरी बात करनी है हाँ, बोलो क्या बात है? मुझे ये शादी नहीं करनी जानी बेटा, चार दिन बाद शादी और तुम ये बात अब बता रही हो मुझे प्रताब पसंद नहीं है I'm sorry डाड़ी क्या हुआ आप कुछ बोल क्यों नहीं रहे? मैंने कुछ गलत कह दिया क्या? तुमने जो बात कही वो गलत तो नहीं है बेटा पर गलत समय पे कही है कोई आउडर कैंसिल करने के लिए भी दो-चार दिन का वक दिया जाता है लेकिन बाप होने के नाते तुमने मुझे इतना वक भी नहीं दिया जब उससे शादी तैय हुई थी तभी बता दिती या फिर जब शादी के कार्ट बटने शुरू है उससे पहले बता दिती अब क्यों बता रही हूँ? हमारे सारे इश्रिदार कल से आना शुरू हो जाएंगी तो मैं क्या जवाब दूँगा? अब सुनो ये शादी होका रहेगी और ये शादी उसी तारिक को होगी अगर तुम्हें हमारा अश्रिदार चाहिए तो तुम्हें इस शादी के लिए राजी हो ना होगा वरना उसी दिन तेरे बाप की अर्थी निकलेगी आईए न ये शिवा कौन है? जी मैं ही हूँ, हम इससे पहले भी मिल चुके हैं रोज ना जाने कितने लोग मुझसे मिलने आते हैं और किसी की शकल थोड़ी याद रहती है और शाद इसलिए मुझे तुम्हारी शकल कुछ याद नहीं है क्या करें मेमरी भीग हो गई है पैसे भी, तुम्हें याद रखने जैसी चीज तो कोई है नहीं तुम कोई VIP तो हो नहीं मेरी बेटी ने बताया, तुम अच्छे कोको केटरिंग संभालते हो खाने में क्या-क्या डालने से उसका जायका बढ़ जाता है मेरी बेटी की शादी में सेक्यूरिटी पे मैंने जित्रा पैसा खर्च किया है न उतनी तुम्हारी पूरे साल के भी इंकम नहीं होगी तुम जैसे चोटे लोग बड़े घर की लड़कियों को पैसों के लिए फसाते हैं ये बात मैं जानता हूँ ये लो ब्लैंक चेक है इसके बाद मेरी बेटी के आसपास भी नजर मत आना इस चेक की कीमत शायद दो रुपे होगी ये लीजे देखा आपने जो पैसा मैंने आप पर दे मारा आपको कितनी ठेस पहुँची आपने जिस पैसे की बात की वो चाहे आपके पास कितना भी हो पर मरने के बाद तो आप कुछ साथ नहीं ले जा सकते आपके पैसों का सुक कोई और उठाएगा यही तो जिन्दगी है मरने के बाद पैसे की कोई कीमत नहीं होती यह बात पूरी दुनिया जानती है पर इंसान के जिन्दा रहने तक पैसे की क्या कीमत है यह भी दुनिया जानती है और उसी पैसे के सोर पे मैं कुछ भी खरीच सकता हूँ कुछ भी, कार, बंगला, आपकी बेटी की खुशिया, वो भी खरीच सकता हूँ, अगर खरीच सकते हो तो आप यहां क्यों खड़े हो, कहीं आपको यह डर तो नहीं लग रहा है कि शायद मेरी वज़े से आपकी बेटी की शादी रुक न जाए, इसलिए, यही होती है प्यार दुश्मनी मोल को ले रहे हो, याद रखो, यह दुश्मनी महंगी पड़ सकती है, देखिए, जिन्देगी में मैं कभी किसी के साथ दुश्मनी करता नहीं हो, लेकिन अगर अगला मेरे से दुश्मनी करना चाहता है, तो पीछे भी नहीं यटता, देखो, फिलाल तुम पर प्यार का भूठ सवा रहे है, इसलिए पैसा ठुकरा रहे हो, यह एक करोड का चेक है, इतनी बड़ी रकम देखी नहीं होगी, अच्छी तरह देख लो, क्योंकि एक घंटे बाद तुम बैंक में नजर आओगे एए, तुम सब यहां बैठी-बैठी क्या कर रहे हो, मौरत का टाइम निकला जा रहा है, संध्या कमरे में अके लिए है, जाकर उसे तैयार करो, जाओ जल्दी गर्मार करें कने लिए है, संध्या करा देखित प्यार है, कितने प्यारी लगए है, संध्या कि वह अने आगे उसका माव झेका, सहरी है कितने प्यारी है नहीं जुछी झाल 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 झा शिवा, मैं आगे शिवा, मैं सब को छोड़ कर आगई मैंने शादी से इंकार कर दिया शिवा, तुम सुन क्यों नहीं रहे हो परताप से शादी से इंकार कर दिया, तो आप क्या? एक लड़की शादी के मंदब से भाग कर आगई और तुम्हें पता नहीं कि उसे कहा ले जाना है? कहां ले जाओ बताओ, पुलिस स्टेशन ले जाओ या रेलोविस स्टेशन ले जाओ रेजिस्टेशन आफिस में शिवा, मुझे क्या हुआ पता नहीं पहले मैं तुम्हें नजर अंदास कर रही थी और आज तुम मेरे साथ ऐसा कर रहे हो ओ गोड़, ये सब क्या हो रहा है? साफ साफ को हो न? I love you संधिया, तुम्हें पक्का यकीन है कि तुम्हें मुझसे प्यार हो गया या किसे के दबाओं में आकर तुम मुझसे आईलोवी कह रही है शिवा, जिस वक्त मैंने तुम्हारे प्यार को छुक रहाया पर मैं शादी के लिए राजी नहीं हूँ मुझे माफ कर दो शिवा, और मेरे प्यार को खुबूल करो प्लीज शिवा, प्लीज प्लीज शिवा इसे यहां डाले सुनिये जी, संध्या मिल नहीं रही है संध्या मिल नहीं रही है प्लीज शिवा जा कर बैठाओ गो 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 अब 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 आई लाइक इट कुछ जरूरी बात करनी है तुमसे जरा एक मिनिट साड में आओगे मुहरत का टाइम निकल जाएगा बाद में बात करते हैं ना अरे शुब मुहर तो अभी शुरू हुआ है यार आजाना बात ये दामाजी कहां चले गए मुझे कैसे पता होगा अनॉंस्मेंट करा दो क्या अपना वो बंद रखो अंकल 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 कूल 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 डाउन दमाजी ये क्या है दमाद मैं नहीं वो है आपका दमाद लेकाम एकिर पता ही नहीं चली आप लगताट बदल गया है यह दुला कैसे बदल मुझे पताने चल रहा है क्याँ हुआ पंड़ी जी मंगल सुतर कहा है बोल गया क्या देजिए देजिए अरे शादी हो रही है सब लोग खुश्या बनाओ अरे लीजिए खुल डालिए सन्धिया यह हमारी फॉस्ट नाइट फॉस्ट नैट में लड़की सरह शर्माति है और तुम्हें देख रहाएं तो तुम टेंशन ले रही है नहीं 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 रूम में ले जाकर तुमनेस्थ्य के साथ दूलान को फॉस्ट नैट में यह बाते नहीं करनी मुद रخना चाहिए जओ चया हो ना को इस नहीं अपको हो का सब्चो क बताता हूं इस तरह शादी के मंदब सेिडागे मिले जाकर रहे वह ओओ शानी के बाद संधिया को कैसे रखना ही यह करने आ हैं तो उस दिन कह रहे थे आप मुझे मार नहीं सकते लगता है आज भी नहीं मारोगे ना क्योंकि मैं तुम्हेरे दोस्त का होने वाला पती जो हूँ मेरे रास्ते में मत आना मैंने उस दिन ही तुझे ये बताया था इस बाद को जानते हुए भी तुशादी के मंडप में दूले के ड्रेस में जाकर बैठ गया इसके बाद भी अगर मैं चुप बैठा तो पब्लिक चुप नहीं बैठेगी उस दिन तुझे नहीं मारा इसका कारण ये था कि संध्या के ये फीलना करी कि मैं गलत किसम का इंसान हूँ इसलिए नहीं मारा था लेकिन आज मार रहा हूँ क्योंकि मुझे पता चल गया है कि संध्या मुझसे प्यार करती है आज के बाद अगर उसकी तरफ कोई देखेगा भी तो मैं उसे नहीं छोड़ूँगा और तेरी इतने हिम्मत कि तू उसके बगल में जाकर बैड़ गया वो दिन कुछ और थे जब संधिया मेरी पहुँच के बाहर थे लेकिन आज संधिया मुझ पर मर मिटने के लिए तयार है तो तूने ये कैसे सोच लिया कि मैं तुझे छोड़ दूँगा बड़ी बड़ी डिगरिया हासिल करके लड़कियों को फासला तेरा धंदा है न इतना बड़ा सांड की तरह हो गया है लेकिन इस बात का पता नहीं चला कि संधिया मेरी है सर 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 आसे सारी लड़कियों मेरी बहन है सर किसी को भी गलत नजर से नहीं देखूँगा मैं यहाँ से चुप-चाप चला जाओंगा सर मेरे विश्वास कीजिए चल उट सारी लड़कियों को तुने बहन बोला है तो संधिया संधिया भी तो तेरी बहन ही हुई न कैसी बात कर रहे हो भाई मैं तो यह सब पैसों के लिए करता हो पैसे मिल जा तुम्हें चला जाओंगा यह बताब लड़कियों को फासना यह तुने अपना धंदा क्यों बना रखा है बोल ना पैसों के लिए इस शादी में तुझे दहज में कितने पैसे मिलने वाले थे वो अरे वो वो क्या जितने है वो बोल वो पचास लख रुपे यह ले संध्या के बाप ने बिना नाम का मुझे एक करोड का चेक दिया है इसे तु बैंक में लेगे जा और इनकेश करवा ले जा एक करोड यह प्रताप इतना बेकार आदमी है तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया अगर मैं बताता तो तुम मुझे पर यकिन नहीं करती मैं चाहरा था कि तुम मेरे प्यार को समझा और इसलिए मैंने ये सारा खेल खेला जिससे सच तुम्हारे सामने आ गया और अब सब कुछ ठीक है ठीक है और तुमने उसे एक करोड का चेक क्यों दिया अरे बेकार आत्मी को मैं ऐसी पर से दे दूंगा ये तुमने कैसे सोच दिया फिर तुमने उसे चेक क्यों दिया तुम मुझे भी नहीं जानती और अपने पापा को भी नहीं जानती लेकिन मैं तुम्हारे पापा को अच्छे से जानता हूँ लालारीरा, लालारीरा शादी के मंडब पे तुम्हारा बहुत अप्पान हुआ लेकिन इसके बावजू तुमने बड़े मन से मुझे माफ किया और मेरी इज़त बचाए अगर मेरी कोई दूसरी बेटी होती तो मैं उसकी शादी पक्का तुमसे करवा देता पर क्या करूँ एक ही बेटी है और उसकी शादी हो गई है इस ओके इस ओके अंकल संध्या खुश रहे और क्या चाहिए यही सोच कर तो उस शिवा को मैंने एक करोड का ब्लैंक चेक दे दिया था उसके बावजूद उसने मेरी बेटी से शादी कर ली हाई अंकल यह क्या कर दिया अंकल मेरा जानू मेरा दिल जो सोचता है वह मैं कहता हूं और जो दिमाग सोचता है वह मैं करता हूं लेकिन इस वक्त मुझे कुछ और करने का मन कर रहा है वर्क आउट हो गया